Bhagavad Gita पर हो रही इस खुली चर्चा में आपका स्वागत है। Bhagavad Gita एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें Krishna ने मनुष्य जीवन से संबंधित तमाम रहस्यों पर से पर्दा उठाया है। कर्म क्या है, कर्म का फल से क्या ताल्लुक है, जन्म पुनर्जन्म का सिद्धांत क्या है, ऐसे अनेक सवालों के जवाब गीता में मिलते हैं। Deep Trivedi द्वारा की गई करीब 168 घंटे की ये चर्चा Bhagavad Gita पर की गई अब तक की सबसे लंबी चर्चा है।
मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जो वेबकास्टिंग पे लाइव देख रहे हैं उनका भी स्वागत करता हूं और हमारी आगे की यात्रा हम प्रारंभ करते हैं। आगे Krishna कह रहे हैं कि यह जीवात्मा श्रोत्र, चक्षु और त्वचा को तथा रसना, घ्राण और मन को आश्रय करके, अर्थात इन सब के सहारे से ही विषयों का सेवन करता है। अब Krishna कह रहे हैं कि यह जो जीवात्मा है शरीर में, ये भिन्न भिन्न प्रभावों द्वारा मनुष्य को विषयों की ओर आकर्षित करता है। इस बात को थोड़ा समझना। Krishna कह रहे हैं कि जो जीवात्मा है वो मेरा ही अंश है और जब तक वो है तभी तक ये जीवन का पूरा खेल है।
मन, इंद्रियां, बुद्धि, अहंकार जो कुछ भी है, ये जीवात्मा और संसार के बीच में ब्रिज का काम करते हैं। बाहर का कोई भी विषय भीतर ले जाने का और भीतर जो भी विषय है उसे बाहर से कनेक्ट करने का काम किसका है? मन, बुद्धि, अहंकार और इंद्रियों का, शरीर का। लेकिन ये पांचों विषयों को कनेक्ट तभी तक करती जब तक Krishna कह रहे हैं कि जीवात्मा का वो अंश मनुष्य के शरीर में है। अब कायदे से तो हम जीवात्मा हैं और हमारे पास मन, बुद्धि, इंद्रियां, शरीर, अहंकार सब कुछ है। और जो मनुष्य इतना समझ जाए कि ये मन, बुद्धि, अहंकार, इंद्रियां और शरीर मेरे हैं, जीवात्मा के आश्रित है, इनको बाहर नहीं दौड़ाना है, इनको भीतर दौड़ाना है। थोड़ा सा फर्क समझ लेना। यह बात समझने में बड़े बड़े लोग मार खा गए। अगर Krishna लाओजू अष्टावक्र न होते तो यह बात हमें आसानी से समझाने वाला भी कोई नहीं था। सबको ये भ्रम है कि मन, बुद्धि, अहंकार, इंद्रियां, शरीर ये सब आत्मा को ढक लेती, आत्मा परमात्मा की दुश्मन है। वो दुश्मन नहीं है। एक ही गड़बड़ आप उसे करने दे रहे हैं कि इनके द्वारा आप बाहर के संसार का भीतर कनेक्शन बिठा रहे हैं, जबकि इनका अपने भीतर कनेक्शन बिठाएं। बस इस बात को समझ लें। जो ये मानता और कहता है कि मन, बुद्धि, इंद्रियां, शरीर को मारो, शरीर को कष्ट दो, भूखे रखो, इंद्रियों के शौक पूरे मत करो, बुद्धि अहंकार उपद्रव है। अरे बुद्धि नहीं होगी तो आपने पल भर पहले क्या किया था, कल क्या किया था, आपको याद ही नहीं आएगा, गजनी हो जाओगे बैठे बिठाए।
हैं? समझना इस बात को। तो ये क्यों कह देते, क्या कह देते, फिर हम भ्रमित हो जाते। तो ये हमारे हैं, मन बुद्धि अहंकार इंद्रियां हमारे हैं, शरीर हमारा है। अब हमारा है तो इसका बाहर से कोई कनेक्शन नहीं होना चाहिए। बस ये एक अवगुण दूर कर लो। अरे हमारा शरीर है, हम सजाएंगे, हम अच्छे से रखेंगे, दिन में दो बार नहाएंगे, चार बार कपड़े बदलेंगे, क्यों नहीं बदलेंगे, है ना। बढ़िया परफ्यूम लगाएंगे, क्यों नहीं लगाएंगे, है ना। हर हफ्ते बाल कटवाएंगे, क्यों नहीं कटवाएंगे। हमारा शरीर है, लेकिन ये सब हम किसके लिए करेंगे? हमारे लिए। अभी क्या होता, हम अपने लिए नहीं करते, हम खाते तो भी दूसरे के लिए, है ना। आप जरा गौर करना, आप अकेले बैठ के खा रहे हैं, आपकी स्टाइल चेंज हो जाएगी, आपका मजा अलग हो जाएगा, आप फ्री होके खाएंगे, है ना। मुझे नहीं लगता कि अकेले में कोई डोसा छुरी कांटे से खाए। <laughs> जैसे ही हम भीड़ में फंसते, हम डोसा छुरी कांटे से खाते हैं ना। और कभी यूरोप अमेरिका चले जाते तो कई लोग रोटियां भी, कई लोग ऐसे हैं छुरी कांटे से खाते। अंग्रेज वेटर देखा नहीं कि छुरी कांटे को हाथ लगाया नहीं। सो शरीर हमारा है और हमारे लिए है, भोजन हमारा है और हमारे लिए है। अब हमने डोसा हाथ से खाया, रोटी हाथ से खाई, है ना। कई लोग बेचारे इतने शौकीन होते कि सांबार यूं पी जाते। वो वाकई पूरा मजा ले रहा है और हम टोकते, पागल है क्या, ऐसे खाते हैं। तो कैसे खाते हैं? डोसे को सांबार दिखा दिखा के खाते हैं क्या? <laughs> अभी इंद्रियां हमारी है, और इंद्रियों को जो चाहिए वो देना हमारा कर्तव्य है, क्योंकि उसी में मजा है। और ये सत्य है और हर कोई जानता है, ऐसा कोई मनुष्य नहीं है। मैं बार बार कहता हूं, धर्म की बात सत्य है और सत्य आपकी अपनी बात है, आप जानते हैं। और ये जो चिल्ला रहे हैं, ये इससे सिद्ध होता है कि वे सत्य नहीं जानते। ईश्वर सत चित आनंद है, सत में चित लगाओ आनंद आएगा, बस इतना सा तो ईश्वर है। अब भोजन सत है, उसमें चित लगाओ आनंद आएगा। तो इंद्रियों को भी परमात्मा की ऊंचाई तक पहुंचाया जा सकता अगर वे आपकी हैं। अब इंद्रियां तो मेरी नहीं, पेट मेरा नहीं, क्योंकि रोजे की सीजन आ गई, सोमवार आ गया, मेरा पेट किसी और का हो गया। ये कमाल हम करते। अरे मेरा पेट मेरा है, मेरा शौक मेरा है और मेरे लिए है। आप बाहर से कनेक्शन ही क्यों करते हैं? एकांत में Krishna कहते हैं कि भीड़ में भी एकांत में आप नहीं रह पाते, भीड़ आते ही कुछ का कुछ हो जाते। देखना और अपने को गौर करना, क्या आप अपने हैं? आप अपने नहीं हैं, आप दूसरों के हैं। और जब आप दूसरों के हैं तो मजा कैसे आएगा? आप दूसरों के हिसाब से अपने को एडजस्ट कर लेते हैं। हर कोई यहां दोस्तों के साथ रहेगा, अलग रहेगा, है ना। फिर दोस्तों दोस्तों में भी फर्क है, किसी के साथ रहेगा तो ऐसा रहेगा और किसी के साथ रहेगा तो वैसा रहेगा। फिर माता पिता के साथ ऐसा रहेगा, फिर पत्नी के साथ ऐसा रहेगा, है ना, बच्चों के साथ ऐसा रहेगा। अब है तो आप ही, लेकिन आपके नहीं है, उनके हिसाब से एडजस्ट हो रहे हैं। अब ये कमाल करेंगे, अपने पे इतना जुल्म करेंगे, फिर बोलेंगे मजा नहीं आ रहा है। अबे तो मजा तेरे को आएगा, तेरे लिए जिएगा तो आएगा। मैं भीड़ में बैठा हूं, है ना, बढ़िया घूमने गया हूं यूरोप और स्ट्रीट में आराम से खाना खा रहा हूं हाथ से, वो आते जाते वाले रिएक्शन दे रहे हैं, बिगड़ किसका रहा है उनका, मैं तो एकांत में हूं, मैं देख ही नहीं रहा हूं, समझ लेना। ये गुण आपको डेवलप करना पड़ेगा। परिवार में है लेकिन अकेले हैं, दोस्तों के साथ है लेकिन अकेले हैं, पूरी संपत्ति है लेकिन हम अकेले में हैं, हम एकांत में हैं और अपने लिए हैं। मजा ही और हो जाएगा। और ये सारी चीजें उपयोगी है। अब इसका उपयोग करते आया नहीं तो कह देते हैं दुश्मन है, वो दुश्मन नहीं है।
सो इन सब का उपयोग अपने लिए करो, ये आपके हैं और आप मजा लो और छोड़ दो। थोड़ा अपने पे गौर करना, आप कौन सा ऐसा पल है जो अपने लिए बिताते हैं? है ही नहीं। <laughs> Krishna अर्जुन से कह रहे हैं कि हे अर्जुन, शरीर छोड़कर जाते हुए को अथवा शरीर में स्थित हुए को अथवा विषयों को भोगते हुए को, इस प्रकार तीनों गुणों से युक्त हुए को भी अज्ञानी जन नहीं जानते। केवल ज्ञान रूप नेत्रों वाले विवेकशील ज्ञानी ही तत्व से जानते हैं। ब्यूटीफुल। अभी युद्ध के मैदान में ऐसा वाक्य, इतना गहरा सत्य और कहने की ये स्टाइल कमाल है। Krishna कह रहे हैं कि हे अर्जुन, मनुष्य यहाँ पर बुद्धिमानी के दावे बहुत करता है, ज्ञान भी खूब झाड़ता है, समझदारी भी खूब दिखाता है, जैसे तू दिखा रहा है, पहले अध्याय से दिखा रहा है। लेकिन कमाल ये है कि यही मनुष्य जो ज्ञान के, समझदारी के, बुद्धिमानी के इतने बड़े-बड़े दावे कर रहा है, वो ये भी नहीं देखता कि वो अपने बाबत ही कुछ नहीं जानता, दावे बड़े-बड़े करता है। और ये मनुष्य, आप भी गौर करना, ये मनुष्य न तो अपने शरीर में आने को, न शरीर में ठहरने को, न शरीर से जाने को ही जानता है, है ना। कृपया मैं उन लोगों से कहता हूं जो ज्ञान का दावा करते हैं, क्योंकि Krishna ने ये वाकई महानतम साइकोलॉजी कही और हमारा ध्यान उस ओर आकर्षित करा और इस सूत्र में इतना बड़ा रहस्य कहा जिसकी मनुष्य कल्पना नहीं कर सकता।
यहां पर किसी को वो कब शरीर में घुसा पता नहीं है, है ना। यहां पर कोई शरीर में अपनी मर्जी से नहीं घुसा, प्लानिंग करके नहीं घुसा, थोड़ा समझ लेना। <laughs> और इस शरीर से जब जाता है तब भी प्लानिंग करके नहीं जाता, अपनी मर्जी से नहीं जाता। अब ये बात तो शायद आप जानते हैं। अब Krishna कह रहे हैं कि अर्जुन, इससे भी बड़ा कमाल ये है कि शरीर में रहने को, यानी जिसे आप जन्म कहते और जिसे आप मृत्यु कहते, इस पूरे दरमियान भी एक बार वो नहीं जानता, इस पूरे दरमियान भी वो एक बार नहीं जानता। कमाल है। इसलिए अर्जुन, तू ये तो कहे ही मत कि तू समझ रहा है कि ये युद्ध है और ये हिंसा है और शास्त्रों में ऐसा लिखा है। अरे कोई जानता ही नहीं क्या चल रहा है, कोई जानता ही नहीं क्या चल रहा है और गलत फहमी पाले बैठा है। और अर्जुन तू नहीं, बड़े बड़े शास्त्र, बड़े बड़े ज्ञानी, पूरा का पूरा विज्ञान, हर कोई यहां गलत फहमी पाले बैठा है। Krishna कह रहे हैं कि अज्ञानी जन तीनों में से एक भी चीज को नहीं जानते, और जो एक को जानते वो तीनों को जानते। जरा बात समझ लेना, जो एक को जानता वो तीनों को जानता। अतः जब तक आप अपने आने को और जाने को नहीं जानते, आप ये गलतफहमी कैसे पाल सकते हैं कि आप बीच में जानते हैं? अब जरा समझना, थोड़ा समझना। जब आप अपनी मर्जी से पैदा नहीं हुए, जब आप अपनी मर्जी से जा नहीं रहे, तो फिर बीच में आपकी मर्जी चल कैसे सकती है? <laughs> तीनों जीवात्मा के तीनों समय के ही स्वरूप हैं, और हर कोई यहाँ गलत फहमी पाले बैठा है कि मेरी मर्जी चलेगी, है ना। अब ये मेरी मर्जी चलेगी तो मैं इंजीनियर बनूंगा, है ना। मेरी मर्जी चलेगी तो मैं ये धर्म मानूंगा, ये उपवास करूंगा, ये ज्ञान लूंगा, ये डिग्री लूंगा। मेरी मर्जी चलाने की कोशिश कर रहे हैं हर कोई यहां पर।
और फिर कहता क्या मैं जानता हूं? अबे जानता तो मर्जी चलाता ही नहीं। बस पकड़ लेना इस बात को। जब आप मर्जी से आते नहीं, मर्जी से जाते नहीं, तो बीच में क्यों सो जाते हैं और अपनी मर्जी चलाते हैं, है ना? और हर ज्ञान क्या है कि आपकी मर्जी चलाओ, ज्ञान तो और कुछ भी नहीं है। ये धर्म के नाम पे देवें, समाज के नाम पे देवें, ये कमाल करते हैं। वे आपको कह रहे हैं कि आप मर्जी पैदा करो उपवास करने की और फिर उपवास करो। आप परमात्मा को पाने की मर्जी करो और फिर भीड़ जाओ। आप डिग्री पाने की कोशिश करो और भीड़ जाओ। आप जीवन बनाने की कोशिश करो और भीड़ जाओ। यानी कि आप मर्जी पैदा करो। हर कोई यहाँ पहले मर्जी पैदा करता, फिर काम पे लगता। तो एक काम करना, मर्जी से मर तो नहीं सकते, अगली बार मर्जी से पैदा तो हो जाना। एक क्षण की बात है, मरना भी एक क्षण की बात है। वो एक एक क्षण आपके हाथ में नहीं है और ये अरबों क्षण आपके हाथ में है। यही कमाल हर कोई कर रहा है और समझता ही नहीं है, वो समझ ही नहीं रहा है। मनुष्य समझने को तैयार ही नहीं है। और इन ज्ञानियों ने ऐसा भ्रमित कर दिया है कि हर कोई मानता मैं करता हूं, मैं कर सकता हूं। आप न करते हैं न कर सकते हैं, और इस गलत फहमी में रोज रोज मरते जा रहे हैं और मारते चले जा रहे हैं। अगर मैं सच कहूं, शायद कटु भी लगे, लोगों को बुरा भी लगे, सच तो यह है कि एक मनुष्य जब पैदा होता तो अनंत संभावनाएं और क्षमताएं लेकर पैदा होता, और फिर जिसे आप परिवार कहते, धर्म कहते, सो कॉल्ड समाज कहते, ये और कुछ भी नहीं है। उसकी क्षमता, उसकी संभावना छीनने की मशीन है और कुछ भी नहीं है। क्योंकि इतना ब्यूटीफुल ऑटोमेशन है और खेल आपकी प्रकृति और परमात्मा का है। प्रकृति जन्मों की है जिसका आपको पता नहीं। समझना इस बात को, प्रकृति जन्मों की है जिसका आपको पता नहीं।
खेल चला रहा परमात्मा, उसके पर्दे पर आपकी प्रकृति की फिल्म चलना चाहिए और आपका उद्धार हो जाएगा। प्रकृति चाहे जैसी हो, समझ लेना, प्रकृति चाहे जैसी हो, उसे ठीक करके Krishna के स्तर तक उठाने की जवाबदारी परमात्मा की है। Krishna गीता में 3 से 4 बार कह चुके हैं कि मैं उसे ज्ञान देता, मैं उससे मिलता, वो मुझसे मिलने नहीं आ सकता। इस बात को समझना। जैसे ही आप उससे मिलने का प्रयास करते उससे दूर हो जाते, और जितने प्रयास करते उतने दूर हो जाते, और यही हाल है। और इसीलिए परमात्मा से सच कहा जाए तो सबसे ज्यादा दूर अधिकांश पंडित मौलवी पादरी हैं। जितने प्रयास कर रहे उतना दूर जा रहे। अरे वो आएगा, आप कैसे जा सकते, समझना। हर बात पे मर्जी, ना आप कोई शौक पैदा कर सकते, ना आप कोई प्रतिभा पैदा कर सकते। चलो मैं कहता हूं 20 जन्म दिए, आप प्रैक्टिस करो और 20 जन्म बाद किशोर कुमार का गला पैदा कर लेना, होने वाला है। तो फिर क्या कर रहे हैं? अरे 1000 जन्म देता हूं, म्यूजिशियन बन जाना। आपकी मर्जी नहीं चल रही है और आप प्रयास में लगे हैं। हर कोई यहां प्रयास में लगा है कि मैं ये बनूंगा। अरे तेरी प्रकृति में छिपा पड़ा है, 40 जन्मों से भटक रहा है, इस दरबार से उस दरबार है संगीत सीखने, और अब सीख के आया तो माँ बाप ने कह दिया नहीं ग्रेजुएट होएगा। 40 जन्मों की मेहनत पानी हो गई। आप सीख के आए हैं, शानदार मैनेजमेंट, क्लास बिजनेस सेंस, और लोगों ने चढ़ा दिया ये माया का जगत है, चलो संन्यास लेने, है ना, चलो पूजा पाठ करते हैं, और लग गए काम पे। थोड़ा समझें जो Krishna कहना चाह रहे हैं और जो जीवन का सत्य है। ये खेल आपकी प्रकृति का और आपका है, जैसी भी है, बस बाहर किसी का इससे कुछ लेना देना नहीं है। बाहर मेहरबानी करके इसका कोई कनेक्शन मत खोजो, बीच में आपकी मर्जी मत ला दो, बीच में आपकी मर्जी नहीं चल रही है। सो ज्ञान क्या है? Krishna कह रहे हैं वो तीनों को जानता कि ना पैदा होने में मेरी मर्जी चल रही, न मरने में चल रही, न शरीर में आने में चल रही, न जाने में चल रही, और जीवन में भी नहीं चल रही।
जब क्राइस्ट की मर्जी नहीं चल रही और वे कह रहे हैं कि प्रभु तेरी मर्जी पूरी हो, हम सब क्राइस्ट को मानते हैं, लेकिन रोज सोचते होंगे कि क्राइस्ट एक जगह आप मार खा गए, हमारी मर्जी चल रही है और आपको अंत तक पता नहीं चला कि आपकी मर्जी नहीं चल रही है। अरे नहीं चल रही है क्राइस्ट की मर्जी, है क्राइस्ट जानते हैं, इसीलिए तो वो क्राइस्ट हैं। और जब क्राइस्ट जानते हैं कि मेरी मर्जी नहीं चल रही, तो आप क्या मर्जी लगा रहे हैं? अरे मर्जी Krishna की चल रही होती तो क्या बात थी, ये महाभारत हो जाती। अगर Krishna की मर्जी चल रही होती तो महाभारत नहीं होती। बाहर अनंत श्रृंखला का खेल है, आप अपना रोल, अपना ज्ञान, अपना कर्म, अपना कर्तव्य कर सकते। फल, फल का जादू ये है कि एक हाथों हाथ है आपकी मानसिकता में, और एक तो अनंत लोगों के अनंत कर्मों पे निर्भर है, जिस पर किसी का कोई नियंत्रण नहीं है। बुद्ध ने तो पूरी कोशिश की थी, ईमानदार कोशिश की थी, कुछ समय परिणाम भी आया था, कितने लोग बौद्ध हो गए थे, आज फिर गायब हो गए। कहां चली बुद्ध की मर्जी? जरा समझना इस बात को। सो अपने जीवन में झांकें, आप ये समझें कि आप क्या हैं, आपका महत्व क्या है, आपके साथ क्या जाएगा, वो आपकी मानसिकता है। मेहरबानी करके उसको महत्व दें, अपनी प्रकृति के साथ रहें। अभी आप जिसे अपनी मर्जी कह रहे हैं, थोड़ा समझना वो क्या है। वो आपकी वे बेकार की इच्छाएं हैं जो आप पाल रहे हैं, आप पैदा कर रहे हैं, आसपास वाले पकड़ा रहे हैं और आप उसको पाल रहे हैं, फिर कोशिश कर रहे हैं, उस कोशिश को मेहनत कह रहे हैं, और मैं उस कोशिश को मूर्खता कह रहा हूं। समझ लेना इस बात को। यहां पर हर कोई ये कहता मैं बड़ा मेहनती हूं, तू बहुत मेहनती, हाँ मूर्ख है। परमात्मा की दुनिया में मेहनत की जरूरत ही नहीं है। आप गलत रास्ते हैं इसलिए मेहनत में हैं, आप गलत रास्ते हैं इसलिए संकट में हैं। इस बात को क्यों नहीं समझ रहे? आप इच्छाएं लाते हैं पैदा होने के बाद, कुछ परिवार पकड़ाता, कुछ धर्म, कुछ समाज, इच्छा कोई भी हो, हर इच्छा कर्म करवाती। कर्म माया जाल में फंसाती, और आप रत्ती भर उसकी मर्जी से नहीं चलते, आप रत्ती भर उसकी मर्जी से नहीं चलते, वहां मेहनत नहीं है। अरे आपके प्रतिभा के क्षेत्र है, वहां सब चीज तैयार है। आपके शौक के क्षेत्र है, वहां सब चीज तैयार है। आपको तो आना है और जाना है, न मर्जी से आए न मर्जी से जाना। जो गालिब का शेर है ना, चला चली चला चले, न अपनी खुशी आए न अपनी खुशी गए, तो बीच में क्या अपनी मर्जी लगा रखी है। ये गालिब जानते हैं, हम नहीं जानते हैं, और नहीं जानते हैं <laughs> तो गालिब बनना तो दूर की बात, गालिब के शेर समझना भी मुश्किल हो जाता है। अब थोड़ा सा समझें कि आप जो ऊपर से ओढ़ रहे हैं इच्छाएं, बाहर से आकर्षित होके, भीतर से नहीं आ रही, समझ है ना, बाहर से आकर्षित होके, अरे इस धंधे में बड़ी कमाई है, अरे ये आदमी ठीक है, अरे ये अच्छा बोलता है, तो बोलने दो, फिर आप भी बोलना शुरू हो जाओगे क्या? ये अच्छा गाता है तो आप भी गाना शुरू हो जाओगे क्या? ये अच्छा नाचता है तो आप भी नाचना शुरू हो जाओगे क्या? अरे आप आप हो, आप आप हो, और आपकी प्रकृति आपको अपने आप बना देगी, चला देगी। एडिसन प्रकृति के साथ है और अपनी मर्जी नहीं लाद रहे हैं, समझ लेना, अपनी मर्जी रत्ती भर नहीं लाद रहे हैं। अब ऐसे व्यक्ति को किसी डिग्री की आवश्यकता नहीं है वैज्ञानिक बनने के लिए। इतनी सी बात मैं समझा रहा हूं। आपकी प्रकृति महान है, आपके गुण महान है, बीच में मेरी मर्जी ले आते, आपकी क्यों मर्जी, हमारी मर्जी क्यों? बस। सो हो सके तो समझने की कोशिश करो। जो लाओत्सु कहते हैं, एक कमाल का सूत्र है। जो बात Krishna ने कही, जितने महान सूत्र Krishna ने कहे, वो सबकी सब साइकोलॉजी, एक भी सूत्र जन्म पुनर्जन्म और कर्म और उसके फल को छोड़कर ऐसी कोई साइकोलॉजी नहीं है जो लाओत्सु ने नहीं कही। बट दोनों के कहने की स्टाइल में ही फर्क है। और लाओत्सु ऐसा पकड़ते हैं, ऐसा पकड़ते हैं कि न हंसते बनता, न रोते बनता, न नकारते बनता, न स्वीकारते बनता। समझ में आ जाता कि वो लाओत्सु है और ये हम है।
जो Krishna कहते हैं कि अपने आप मिले पदार्थ में संतुष्ट है, है ना, अपने आप मिले पदार्थ में संतुष्ट है, इसका अर्थ क्या हुआ कि मुझे तो कुछ करना नहीं है, समझ लेना। और यही मैजिक है, मुझे क्यों करना है? न मैं अपनी मर्जी आया, न अपनी मर्जी जाऊंगा, न मैं अपने लिए हवा में ऑक्सीजन डाल रहा, न मैं पानी पैदा कर रहा, न मैं भोजन पैदा कर रहा, न मैं सूर्य उगा रहा। जब मैं कुछ भी नहीं कर रहा तो मैं कुछ भी करूं क्यों? बस अपने आप आएगा, अपने आप जाएगा। और यही बात जो इतनी सीधी है, नेचुरल है, वो अच्छे अच्छों को समझ में नहीं आती कि अपने आप कैसे आएगा। मैं कह रहा हूं आप कैसे ला पाओगे, ये बात मेरी समझ में नहीं आती। आप कैसे लाएंगे मुझे बताएं, आप नहीं ला सकते। सो लाओत्सु कहते हैं कि कुछ भी ना करने का प्रयत्न करो, कुछ भी ना करने का प्रयत्न करो और सब चीज अपनी जगह सेट हो जाएगी। आप कुछ भी मत करो, आपको लगेगा वाह वाह सब कुछ सेट है। तो ये गड़बड़ कहां से आ रही है समझ लेना, करने से आ रही है। और जितनी जिसके जीवन में गड़बड़ है उतना वो कर रहा है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्यों करना है? और करना है तो हवा में ऑक्सीजन डालो। ये जितने ज्ञान दे रहे हैं कि आपको परमात्मा पाना है, हमको क्यों पाना है? परमात्मा को हमें पाना है, हमें परमात्मा को नहीं पाना है। Krishna कह रहे हैं कि अपने समय पे इस मानसिकता में मैं अपने आप उसको उपलब्ध हो जाता हूं, मैं स्वयं उसको ज्ञान देता हूं, मैं स्वयं उसके अंदर प्रकट होता हूं, उसको स्टेप नहीं बढ़ाना है। इतनी सीधी सी बात, लेकिन हर कोई, आप स्टेप बढ़ाएंगे और भटक गए, आप करेंगे और मर गए, समझते क्यों नहीं है? इच्छा आप बाहर से ओढ़ते, फिर कर्म करते, फिर प्रयत्न करते, ये सब आप क्यों कर रहे हैं? ये क्यों कर रहे हैं? मैं कितनी बार समझाता हूं, आप अपने शरीर के भीतर कुछ नहीं कर पाते, जरा समझना, तो फिर आप क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं?
सो आप कुछ भी ना करने का प्रयत्न करें और सब चीज अपनी जगह परफेक्ट सेट हो जाएगी। ये जो आप रोज रोज चिल्लाते हैं ना, ये घर में ये इतना लफड़ा है, ये आदमी इतना लफड़ेबाज है, ये धंधे में इतनी गड़बड़ है, ये इसमें इतनी गड़बड़ है, आप बैठ जाओ, बस आप बैठ जाओ, फिर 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 परमात्मा चलाएगा, फिर परमात्मा करवाएगा और सब सेट कर देगा। सेट करने का काम उसका है। अरे ये कोई मजाक है? जो सूर्य उगा रहा, जो हवाएं बहा रहा, जो पानी बहा रहा, जिसने इतना बढ़िया ब्रह्मांड बनाया, वही तो जीवन चलाएगा, वही तो सेट करेगा। हमने तो अपसेट कर दिया है, उसके वहां से कुछ भी अपसेट नहीं है। ये पूरा अपसेट मनुष्यों का किया धराया है और मनुष्य ही भुगत रहा है। परमात्मा यहां झांक ही नहीं रहा। वो तो पहली बार तब झांकेगा जब आप कुछ भी न करने का प्रयत्न प्रारंभ करेंगे। कुछ भी ना करने का। सो मेहरबानी करके समझ लें, आप कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। सिर्फ इस 80 वर्ष के जीवन को सत्य मानकर आसपास वालों के दबाव में कुछ अपने आंख कान बुद्धि से बाहर देखकर इच्छाएं ओढ़ रहे हैं, फिर पूरी करने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं, उसी को जीवन कह रहे हैं, और वही कष्टपूर्ण यात्रा है। फिर जब यहां से थकते तो बोलते अब धर्म करेंगे। अरे करना कहां से आ गया, करना क्यों है? अरे धर्म है, जीवन है, परमात्मा है, करना क्या है, करना क्या है? और ये करने वाले एक को नहीं मिला। मैं कितनी बार कहता हूं कि बुद्ध ने कितने वर्षों प्रयास किए, जमीन आसमान एक कर दिया। ऐसा कोई शास्त्र, ऐसी कोई विधि नहीं जो बुद्ध ने जान लगा के नहीं की। और हर विधि, हर ज्ञान, हर श्लोक, हर मंत्र ये चैलेंज करता है। कोई अपवाद नहीं है संसार में। बस इससे परमात्मा मिलेगा। बुद्ध ने सब कर लिया और जिन्होंने सजेस्ट किया था उससे पूछा कि आपने कहा था उससे भी ज्यादा कर लिया।
लेकिन मिला नहीं। तो वो भी ये कहता है भाई अब तक तो हम गलत फहमी में थे, इससे मिलता है, हमने तो किया नहीं, ऐसी जान लगाकर हमने तो किया नहीं, अब आपने किया नहीं मिला तो हमें पता चल गया इससे नहीं मिल रहा है, कुछ नया ट्राई करेंगे। बुद्ध भी नया ट्राई करे, करते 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 कोई चीज बाकी नहीं रही। आप कल्पना करें, बुद्ध बुद्ध थे, एक मंत्र, एक श्लोक, एक हवन, एक यज्ञ, एक पूजा, एक मूर्ति, एक योगा, कुछ भी बाकी नहीं। उपवास जिसने जो बोला वो किया। कोई बोले पंद्रह दिन भूखे रहो, बुद्ध बोले महीना भर भूखा बोल, फिर क्या, फिर क्या, फिर क्या। फिर बुद्ध को समझ में आ गया कि सब कुछ कर लिया, कुछ भी बाकी नहीं है, और हालत और बुरी हो गई है ना, शरीर खत्म, मन भ्रमित, इससे तो महल में अच्छा था, ये तो गिरावट हो गई। फिर बुद्ध बैठ गए, महल में नहीं था, यहां पर तो बिल्कुल नहीं है, शायद है ही नहीं, चाहिए ही नहीं, बस प्रयत्न बंद। वो बोले मैं यहां खड़ा तो हूं, ले आया, तू कोशिश कर रहा था, मैं तेरे से भाग रहा था। आप कोशिश करते सफलता पाने की, सफलता तो खड़ी है, बस आप प्रयत्न करते वो भाग जाती, आप इच्छा करते वो गायब हो जाती। आप क्यों इच्छा करते? इच्छा उसकी, उसने आपके लिए सोच के रखा है, उसे मालूम है आप ही की प्रकृति है और वही खेल खेल रही है, क्यों चिंता कर रहे हैं? सो जो मैंने कहा वो समझने की कोशिश करें। आप ये गलतफहमी कभी ना पालें कि बीच में आपकी मर्जी चलती है। और आप तो ठीक है, इन ज्ञान देने वालों को समझना चाहिए। मैं उपवास करूंगा, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी, कमाल कर रहे हो। तो फिर भीतर से कुछ ऐसा करो ना कि सोमवार को भूख ही ना लगे, तब तो मैं मानूं, तब तो मैं मानूं कि तुम्हारी मर्जी चल रही है, तुम मर्जी थोप रहे हो। बस ये फर्क समझ लेना, पूरा काम हो जाएगा।
Krishna ने जय श्री Krishna तक का सफर कैसे तय किया? ये कोई साधारण सफर नहीं था, लेकिन ये इतना मुश्किल भी नहीं है। आप भी Krishna जैसा एक हसीन और सफल जीवन जी सकते हैं। पढ़िए बेस्ट सेलिंग लेखक Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं Krishna हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुख बुक स्टोर्स और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं।
मैं मन हूँ पढ़ने के बाद अब तक लाखों लोगों ने अपने भीतर सकारात्मक परिवर्तन महसूस किया है और अपने जीवन को सुख और सफलता के मार्ग पर लगाया है। आप भी अपने जीवन में ये परिवर्तन आसानी से ला सकते हैं। पढ़िए Deep Trivedi की बेस्ट सेलिंग किताब मैं मन हूँ।
आगे Krishna कह रहे हैं कि हे अर्जुन, यत्न करने वाले योगी जन भी अपने हृदय में स्थित इस आत्मा को तत्व से जानते हैं, किंतु जिन्होंने अपने अंतःकरण को शुद्ध नहीं किया है, ऐसे अज्ञानी जन तो यत्न करते रहने पर भी इस आत्मा को नहीं जानते। ब्यूटीफुल। Krishna ने पिछले श्लोक में पूरा का पूरा सत्य कह दिया, पूरी साइकोलॉजी कह दी कि मनुष्य न अपनी मर्जी आता न जाता, न अपनी मर्जी से प्रकृति सिलेक्ट करता, तो फिर बीच में इस भ्रम में क्यों रहता कि मेरी मर्जी चल सकती है। अगर मर्जी नहीं है तो प्रयत्न नहीं है, तो कर्म नहीं है। समझ लेना, कर्म क्यों पाप है? आप जिसे कर्म कहते हो वो आपकी मर्जी है और वो पाप है। इसीलिए Krishna कह रहे हैं अकर्म। अकर्म यानी मर्जी मेरी नहीं, मर्जी परमात्मा की, बस इतना सा फर्क है। कर्म तो बाहर है ही, कर्म बाहर है, आप बाहर देखते, देखना ये कि मर्जी आपकी है तो परमात्मा की नहीं है, और मर्जी नहीं है तो परमात्मा ही परमात्मा है। अगर कर्म में फल है तो आपकी मर्जी है, अगर कर्म और फल की कामना नहीं है तो परमात्मा की मर्जी है। सीधी सी बात है। अब Krishna ने तो कह दिया कि कोई प्रयत्न नहीं करना, लेकिन अर्जुन इस बात को कैसे समझे? तो निश्चित ही उन्होंने अर्जुन के चेहरे पे झांका होगा, अर्जुन की आंखों में झांका होगा और Krishna को लगा होगा कि ये तो फिर डाउट करने लग गया कि अपने आप कैसे होगा सब। अरे मैं इनको नहीं मारूंगा तो ये मरेंगे कैसे, और मैं इनको मारना नहीं चाहता तो बचेंगे, है ना। वो सोच रहा है मेरी मर्जी। Krishna कह रहे हैं तेरी कोई मर्जी नहीं, पहले ही कह चुके हैं कि तू मारे ना मारे, ये तो मेरे द्वारा मारे जा चुके हैं, मर्जी तो मेरी, मर्जी तो मेरी चलेगी अर्जुन, तू मारे ना मारे। तू ये गलतफहमी छोड़ दे कि तू इनको मारेगा तो ये मरेंगे, ये गलतफहमी छोड़ ही दे तू, है ना। और तू नहीं मारेगा तो ये बच जाएंगे, ये भी गलतफहमी छोड़ दे, ये तो मेरे द्वारा मारे जा चुके हैं, है ना। <laughs> ब्यूटीफुल। तो Krishna अनेक तरीके से कह चुके हैं, लेकिन अर्जुन महाराज समझने को तैयार नहीं है, और ये बात तो बिल्कुल समझ में नहीं आई होगी। तभी Krishna ने अगला श्लोक कहा कि कोई बात नहीं अर्जुन, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है, कहने के लिए कह रहे हैं ताकि अर्जुन राजी हो जाए युद्ध के लिए। तो Krishna क्या कह रहे हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है, यत्न करने वाले योगी जन भी, यानी प्रयत्न करने वाले योगी जन भी, समझ लेना हे अर्जुन, प्रयत्न करने वाले योगी जन भी अपने हृदय में स्थित इस आत्मा को तत्व से जानते हैं। लेकिन उसमें भी एक बात सुन ले, Krishna कह रहे हैं, किंतु जिन्होंने अपने अंतःकरण को शुद्ध नहीं किया है, ऐसे अज्ञानी जन तो यत्न करते रहने पर भी आत्मा को नहीं पाते। ब्यूटीफुल। अब Krishna कह रहे हैं कि चल मान ले कि प्रयत्न से प्राप्त होता, लेकिन कितने ही प्रयत्न कर ले कोई, कितने ही प्रयत्न कर ले, कितनी ही विद्या कर ले, कितनी ही चीजें मान ले, लेकिन अंतःकरण शुद्ध नहीं है, जो मैंने गुण बताए वो डेवलप नहीं किए, तो फिर वो आत्मा को नहीं पा सकता। ब्यूटीफुल। अब Krishna क्या कह रहे हैं, कर्म करो पर फल की चिंता मत करो, ये गुण पैदा कर लो और फिर प्रयत्न करो। तो ये दोनों साथ साथ जा ही नहीं सकते। <laughs> समझ लेना, कर्म करो पर फल की चिंता मत करो, तो आप किसी बात की किसी चीज के लिए कभी भी रत्ती भर कोशिश कर ही नहीं सकते। कर्म छूट जाएगा। कर्म नाम की जिस बीमारी ने सबको यहां घेर रखा है वो तत्क्षण छूट जाएगी। <laughs> बताओ कर्म करके तो Krishna कह रहे हैं कि अंतःकरण शुद्ध करो और प्रयत्न करो। अब ये Krishna क्यों कह रहे हैं? क्योंकि Krishna एक कर्म नहीं कर रहे हैं, लेकिन यहां पर किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि Krishna कर्म नहीं कर रहे हैं। और हम Krishna की कहानी पूरी की पूरी पढ़ते और सुनाते, Krishna ने महाभारत का युद्ध किया, Krishna ने झूठ बोला, Krishna ने रास किया। ज्ञानी जन बोलते भी कि छप्पन भोग खा के Krishna उठे, लेकिन Krishna ने नहीं खाया, यानी कर्म ही नहीं किया। हम उस बात को भी कुछ का कुछ समझते। अरे Krishna और कर्म का लेना देना ही नहीं है, Krishna ने कुछ नहीं किया, लाओत्से ने कभी कुछ नहीं किया, कबीर ने नहीं किया, एडिसन ने नहीं किया, बिल गेट्स ने नहीं किया, यहां किसी ने कुछ नहीं किया, और मार्क जकरबर्ग ने भी नहीं किया, है ना, स्टीव जॉब्स ने भी नहीं किया, और नहीं किया इसलिए उनको अहंकार भी नहीं है, समझ लेना। यहां पर जो महान है उनको अहंकार नहीं है। अगर Edison, Steve Jobs, Mark Zuckerberg यहां आ जाएंगे और आप उनकी शक्ल नहीं जानते, यदि आपने उनका फोटो नहीं देख रखा है तो बैठ के चले जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। बैठ के चले जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। हुआ है एडिसन के साथ। एक बार एक वैज्ञानिक सम्मेलन में चले गए। अब एडिसन को मालूम नहीं था कि दुनिया उन्हें इतना बड़ा वैज्ञानिक गिनती, ये भी हकीकत है। और चले गए वैज्ञानिक सम्मेलन में और बैठ गए पीछे। अब कभी इंटरव्यू छपते नहीं थे या ज्यादा लोग पहचानते नहीं थे। अब सम्मेलन में ऐसा हुआ कि जो आए वो एडिसन की तारीफ करे, और एडिसन को आधे समय तो ये लगा ये कोई दूसरा एडिसन होगा, इतनी तारीफ कर रहे हैं। तो ये होता है अहंकार लाए कहां से। अब एडिसन, मार्क जकरबर्ग, कबीर को हटाएं, Krishna को हटाएं, Krishna आपके सामने आएंगे, आप उनके चेहरे पर, उनके कहने में रत्ती भर नहीं पाएंगे कि मैंने इतनी महान गीता कही। उन्होंने कही नहीं, इसलिए हम कहते हैं परमात्मा ने भेजी, है ना। कबीर ने दोहे कहे नहीं, कबीर के दोहे बहे। कहने वाले तो ये लोग हैं महान, जिनकी भाषा ही बता देती ये कहा है, ये परमात्मा ने नहीं भेजा है, समझ लेना। हमारा जीवन ही बना देता है कि हमने अपनी मर्जी चलाई है, परमात्मा की मर्जी नहीं चलने दी है। हमने कर्म किया है।
सो समझे इस बात को कि अहंकार लाए कहां से यदि मैंने कुछ किया ही नहीं है। अब पंडित मौलवी पादरी को बुला लें, हम यहां पर बैठे हैं, नीचे बिल्डिंग में भी मालूम पड़ जाएगा कि वो ऊपर बैठे हैं, इतना अहंकार रहेगा। और वो क्या होते हैं वो स्वामीनारायण संत, वो तो दो किलोमीटर पहले से पता चल जाता आ रहे हैं, क्योंकि मोबाइल आता, स्त्रियों को दूर करो। अब ये कैसे कैसे परमात्मा को खोज रहे हैं, गलत बात है, दुख की बात है। और कोई बोलेगा नहीं मेरे सिवा। किसी को वोट चाहिए, किसी को धन चाहिए, हर एक के लिए ये जीवन असली है। मेरे लिए सब कुछ माया है, मैं तो बोलूंगा। सो उस बात को समझें। आपका गर्व, आपका अहंकार इस बात का सबूत है कि आप कर्म कर रहे हैं। मैंने ये किया, मैंने ये पाया, मैंने कमाया, मेरे पास डिग्री। अबे तेरे पास डिग्री है ना, तू ग्रेजुएट हुआ ना, बड़ा जुल्म किया आपने पे, क्योंकि मालूम ही नहीं पड़ेगा आपको, अहंकार आएगा ही नहीं। सब कुछ इतना ऑटोमेटिक है कि आपको एहसास रहता भीतर तक कि मैंने कुछ नहीं किया, सब उसने करवा लिया, सब उसने करवा लिया। दुनिया कहती कि आप कबीर हैं, दुनिया कहती आप Krishna हैं, दुनिया कहती ना। स्टीव जॉब्स नहीं कहता मैं स्टीव जॉब्स हूं, समझ लेना इस बात को। यही फर्क है, यही फर्क है। सो ये पूरी श्रृंखला जुड़ी हुई है। अतः Krishna कह रहे हैं कि तुझे बाहर से दिखता है ना कि बगैर प्रयत्न के क्या होगा, बगैर कर्म के क्या होगा। हम भी ये समझते, और हमारी भाषा भी ऐसी है, हमारी भाषा भी ऐसी है। कहीं पर ज्ञान की, कहीं पर सत्य की बात नहीं है। इसीलिए तो मैंने कहा था कि आप एक सत्य बोल के दिखा दे, एक सत्य कोई मनुष्य बोल के दिखा दे, मैं मान जाऊंगा। मैं किसी को चैलेंज नहीं कर रहा, नीचा भी नहीं दिखा रहा, मैं जगाने की कोशिश कर रहा हूं। सत्य क्या है? उसने खाना खाया, अब ये कोई सत्य हुआ? कितना तुच्छ और छोटा सत्य है। सत्य क्या है? उसने खाया कि परमात्मा ने खाया, ये देखना सत्य है। समझ लेना इस बात को। हमें ये तो फर्क ही नहीं मालूम, और हम कहते हम तो सत्य बोलते हैं। अबे सत्य मालूम भी है, Krishna युधिष्ठिर को यही तो कह रहे हैं कि सत्य तो मैं भी बोलता हूं और तुझे सत्य बोलने के लिए ही कह रहा हूं, लेकिन तुझे सत्य क्या है मालूम ही नहीं है।
हमारे देखने की दृष्टि ही ऐसी है। आपको किसी मनुष्य को असेस करना हो तो आपने कैसी दुनिया बना रखी है, वो क्या खाता है, वो क्या पीता है, वो कैसे बोलता है। अरे इससे क्या हो गया, इससे क्या व्यक्ति सिद्ध हो जाता कि क्या है, कहां कहां घूम रहे हैं, और फिर ओपिनियन देते और कहते मैं सत्य बोलता हूं और मेरा ऑब्जर्वेशन तो ऐसा पावरफुल। अरे इसको ऑब्जर्वेशन नहीं कहते, ऑब्जर्वेशन उसको कहते हैं कि इसने ये किया लेकिन कर्तापन नहीं था, ही इज टू ग्रेट, भले ही वो कुछ भी कर रहा है। अरे गालिब को शराब पीते देख लेते ना, उमर खयाम की रिवाइयां पढ़ लेते ना शराब पीने की, तो आपको मालूम पड़ता कि परमात्मा किसे कहते हैं, सोमरस क्या होता है। सो परमात्मा एक कला है जहां कर्तापन नहीं है, क्या किया का फर्क ही नहीं है, सब कुछ वहां पहुंच जाता, सब कुछ वहां पहुंच जाता, सब कुछ वो करता, सब कुछ वो करवाता। हमारी प्रकृति हमको चलाती, बाहर की कोई बात, कोई मान्यता, किसी चीज के गुलाम मत बनो। सो सत्य देखने की आंख जगाओ, आप धोखा नहीं खाएंगे। अपने को भी देखें कि कर्म करते वक्त फल की इच्छा कितनी थी, ये मत देखें कितनी मेहनत कर रहा है, क्या कर रहा है, अरे क्या लेना देना। कर्म और फल में फासला कितना है और कितना फल मजबूत है, कर्तापन कितना है, दृष्टा कितना है, बस ये देखना है। ये तो हमें दिखता नहीं, और उसी से आदमी जज होता है। वो भगवा पहने पांच बार की नमाज पढ़ ली और वो क्या करता और सज्जन है और हरे हरे करता और सबको हाथ जोड़ के बात करता, नमस्कार भाई साहब कैसे हैं, किसने पूछा? तो तुमने ही पूछा, परमात्मा ने तो बोलेगा नहीं कैसे पूछ क्या <laughs> तो क्यों पूछा, समझ लेना इस बात को। सो परमात्मा कहे तो बात में दम है, हमारे कहने में क्या दम है। मैं कितनी बार कहता हूं कि इन ज्ञानियों के जीवन पढ़ें, ये लोग नहीं समझेंगे, आपको समझना पड़ेगा। आसपास जब सर्टिफिकेट देते कि आदमी अच्छा है, उसका बेस क्या है, आपका पूरा बेस खोखला है। आज के बाद देखना बच्चों को, बच्चों में आपको दृष्टापन भी नजर आएगा, कर्तापन कमजोर नजर आएगा, फल की कामना दिखेगी भी नहीं, आप देखते ही नहीं। बच्चों में भी क्या देखते, ये उपद्रव कर रहा है, ये कीचड़ में खेल रहा है, ये चिल्लाता है, ये शांत है, ये पढ़ता है। अरे कई बच्चे ऐसे होते हैं पढ़ के भी नहीं पढ़ते, परमात्मा भेजता और पढ़ते, मजा ले रहे हैं। उनको पढ़ने में खेलने से ज्यादा मजा आ रहा है, ये आप नहीं देखते। कई बच्चे ऐसे भी होते हैं।
सो हम ये नहीं देखते कि कर्तापन है या नहीं है, दृष्टा है या नहीं है, प्रकृति के साथ है या नहीं है। सो आप ऐसी आंखें जगाएं। सो मैं उम्मीद करता हूं कि जो Krishna कह रहे हैं कि प्रयत्न आपको बाहर से दिखता, कर्म आपको बाहर से दिखता, वो कर्म नहीं है, कर्म भी भीतर है। भीतर से वो कर रहा है कि नहीं। और आपको एक किस्सा सुनाता हूं, शायद मैं कई बार सुना भी चुका हूं कि लाओत्सु रोज घूमने जाते थे, है ना, मॉर्निंग वॉक पे, और साथ में तीन चार मित्र भी रहते थे। एक दिन कोई नया मित्र आ गया। अब यहां पर सब कोई शिष्टाचारी हैं, तो आते ही उसने लाओत्सु को नमस्कार किया। लाओत्सु चलते रहे, जवाब नहीं दिया। तो जिसका वो मित्र था उसको बुरा लगा। उसने लाओत्सु से कहा, यह आपको नमस्कार कर रहा है। लाओत्सु फिर चलते रहे। वो मित्र नमस्कार करता रहे और ये लाओत्सु को कहता रहे कि उसने चौथी बार नमस्कार किया, आप कहाँ हैं? उसका उत्तर नहीं दे रहे हैं। लाओत्सु को समझ में आ गया कि ये मुझे शांति से चलने नहीं देगा। तो जब उसने आखिर में पूछा कि आपने सुना कि नहीं, आप सुनते क्यों नहीं है? बोले मैंने सुना। तो फिर उत्तर क्यों नहीं दिया? बोले परमात्मा भेजना चाहिए ना। अरे मैं कैसे कह दूं, आपने बोला नमस्ते। अरे मेरे भीतर से आएगा तो नमस्ते, तुम्हारे भीतर से तो आ नहीं रहा था, वो तो मैंने देख ही लिया। समझ लेना, कोई आ जाता है नमस्ते, यही काम बचा है परमात्मा को, यही काम बचा है परमात्मा को, नमस्ते भेजेंगे, पूजा भेजेंगे, उपवास भेजेंगे, और कोई काम नहीं है। अरे वो कर्तापन भेजता ही नहीं, आप समझते क्यों नहीं है? वो कर्तापन क्यों भेजेगा? और ऐसा कर्तापन, ऐसा कर्तापन कि शरीर को भूख लगी है जो परमात्मा ने भेजी है, और आप कहेंगे उपवास करो, कर लो, अगले जन्म में इतने गरीब बनोगे खाने को नहीं मिलेगा। ये गरीबी दुनिया में अकारण नहीं है, समझ लेना जो Krishna कह रहे हैं कि सबका परम कारण मैं हूं और मैं आपके साथ हूं, मेरी कोई जबरदस्ती नहीं है। आप ही अपना जीवन चुन रहे हैं, आप ही अपना जीवन चुन रहे हैं। जो खाने का शौकीन है, Krishna की पूरी साइकोलॉजी शौक पे, आज भी मजा और जन्मों जन्मांतर मजा, आनंद, आज भी मजा, जन्मों जन्मांतर मजा। क्योंकि मैं जीऊंगा तो मेरी मानसिकता जीने की सेट होगी और मैं उसी तरीके से पैदा होऊंगा या जीना ही जीना मिले। समझ लेना इस बात को। अब मैं तो कष्ट उठा रहा हूं तो मजदूरों की कमी है दुनिया में, बना देगा वो, बना देगा वो। क्यों नहीं समझ रहे हैं? ये जीवन एक श्रृंखला है मन की।
शरीर की श्रृंखला नहीं है। आगे Krishna कह रहे हैं, सूर्य में स्थित जो तेज संपूर्ण जगत को प्रकाशित करता है तथा जो तेज चंद्रमा में है और जो अग्नि में है उसको तू मेरा ही तेज जान। और आगे कह रहे हैं, और मैं ही पृथ्वी में प्रवेश करके अपनी शक्ति से सब भूतों को धारण करता हूं और रस स्वरूप अर्थात अमृतमय चंद्रमा होकर संपूर्ण औषधियों को अर्थात वनस्पतियों को पुष्ट करता हूं। कमाल है Krishna. अब मनुष्य तो ठीक है, पांच हजार वर्ष पूर्व Krishna के पास कोई लेबोरेटरी नहीं है। और यही बात लाओत्सु कहते हैं कि आपको विश्व के तमाम रहस्य जानने हैं और विश्व की तमाम कलाओं का मालिक होना है तो न किसी से मिलो, न कुछ पढ़ो और बैठ जाओ, हो जाओगे, है ना। अगर आप सब कुछ पाना चाहते हैं तो कुछ मत करो। लाओत्सु कहता है ना, ब्यूटीफुल। अगर आप ज्ञानी बनना चाहते हैं तो ज्ञान की इच्छा छोड़ दो, है ना। आप ज्ञानी हैं, इच्छा कब है? जब ज्ञानी नहीं है, और यही अज्ञान है, समझ लेना। सो लाओत्सु कहते हैं कि विश्व के तमाम रहस्यों का पता लगाने के लिए मनुष्य को कमरे के बाहर झांकने तक की जरूरत नहीं है। आइंस्टाइन ने इतने बड़े-बड़े विज्ञान दिए, इतने बड़े-बड़े सत्य कहे, ब्रह्मांड के सत्य, कहां पर क्या है, कहां पर वैक्यूम है, क्या होता है, कौन कब पैदा हुआ, वो वहां गए थे क्या? अरे मैं कितनी बार कह चुका हूं, थोड़ा समझें। जो ब्रह्मांड बाहर है वो पूरा का पूरा आपके भीतर भी है, हर मनुष्य के भीतर है। तो कोई भी रहस्य रहस्य नहीं है, सिर्फ हम भीतर डुबकी नहीं लगाते और सोचते हैं बाहर से सब कुछ समझ लेंगे। अब बाहर से आप क्या समझ सकते हैं? लो न्यूटन के दो लॉ समझ के बता दो।
<laughs> एग्जाम में थक जाते हैं, <laughs> बच्चे रोते हैं। अरे बाहर से नहीं समझा जा सकता, भीतर से समझा जा सकता है। भीतर को सब मालूम है। सो Krishna 5000 वर्ष पहले कह रहे हैं कि वनस्पतियों में प्राण है, जीवात्मा यानी मनुष्य ही नहीं, जानवर ही नहीं, वनस्पतियों को भी मैं पुष्ट करता हूं, पालता हूं और बढ़ाता हूं। ब्यूटीफुल। 5000 वर्ष पूर्व। हालांकि यहां पे भी एक दुखद बात है, जैनिज्म हमेशा दावा करता और उनका काम ही दावा करना है। जैन शास्त्रों में लिखा था मंगल में क्या है, जैन शास्त्रों में टाइम एंड स्पेस का सिद्धांत लिखा था। आप कोई भी वैज्ञानिक खोज खोज लें, उस रात को सारे जैन मिलके एक ही चर्चा करते कि ये अपने शास्त्र में लिखा था। और मैं सब जैनियों से यही पूछता, फिर एक भी जैन वैज्ञानिक क्यों नहीं हुआ? <laughs> कभी सुना जैन वैज्ञानिक है? प्रश्न ही नहीं उठता। जैन कलाकार है, प्रश्न ही नहीं उठता। मैं आपको बता रहा हूं, महावीर ने बोला था कि अपरिग्रहण है ना, अपरिग्रहण यानी संन्यास। Krishna ने तो ये कहा नहीं कि संसार छोड़ो, शौक मत करो, महावीर ने बोला था। अब जैन कोई कलाकार नहीं बनेगा, वैज्ञानिक बन नहीं सकता, कलाकार बन नहीं सकता, क्योंकि उसके लिए आत्मा चाहिए। तो बिजनेसमैन बन गए और महावीर के भगत भी हैं। अब बिजनेसमैन बनना था तो Krishna की भक्ति करते ना, समझो आप। तो भक्ति Krishna की कर रहे हैं, नरक में भी Krishna को भेज रहे हैं और मान रहे कि हम महावीर के भक्त हैं। अब महावीर के पास तो ओढ़ने के लिए शॉल तक नहीं थी। वे किसी बात के किसी चीज के लिए मोहताज नहीं थे। उनकी डिक्शनरी में कल था ही नहीं, आज संपूर्ण थे। बिना किसी चीज के इस दुनिया का इकलौता आदमी जिसके पास इतनी चीज भी नहीं थी, इतनी भी नहीं, वस्त्र भी नहीं, कुछ भी नहीं। सो चलता है। आगे Krishna कह रहे हैं, मैं ही सब प्राणियों के शरीर में स्थित रहने वाला प्राण और अपान से संयुक्त वैश्वानर अग्निरूप होकर चार प्रकार से अन्न को पचाता हूं। ब्यूटीफुल।
मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूं। विज्ञान आज कहता है कि शरीर की आग है ना, प्राण की आग भोजन को पचाती है। भोजन को पचाने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए? एक फैक्ट्री चलाई जा सके उतनी। ये सब विज्ञान आज कहता है। ये व्यक्ति, ये Krishna 5000 वर्ष पूर्व, हम क्या समझते हैं, हम क्या चाहते हैं, हमने क्या समझ लिया Krishna को, हमने कौन सा मान दिया, कौन सा सम्मान दिया, कुछ नहीं दिया। उनको एक पत्थर की मूर्ति बना के या तो मंदिर में रख लिया, जहां खूब लोगों को लूटा, उनको नए नए वस्त्र पहना दिए और कुछ नहीं किया। अगर दुनिया में कोई एक व्यक्ति है जिसका ज्ञान और जिसका जीवन, तो वो Krishna है। पूरे विज्ञान पे, पूरी पृथ्वी पे एक अकेला व्यक्ति आज भी भारी है। लेकिन न हम समझते न दुनिया को समझाने जाते कि ये सब जो आप कह रहे हैं, अरे ब्रह्मांड के नियम, चीजों के उगने और ढलने के नियम, ये तो Krishna और उसके बाद में लाओत्सु पूरे के पूरे कह चुके हैं, कुछ भी बाकी नहीं है। ये ब्लैक होल, ये वो, अरे सब कह चुके हैं। हालांकि आइंस्टाइन, न्यूटन ग्रेट है, प्रिंसिपली प्रूव करा, ये विज्ञान का काम है, लेकिन सब जानते हैं। अब आप इतना समझें, मैं जो समझाना चाह रहा हूं हाथ जोड़ के, वो इतना ही है कि आपके भीतर सब कुछ है। अगर Krishna जान सकते तो आप क्यों नहीं जान सकते? अभी अपने को तो ये भी नहीं मालूम कि भोजन कैसे पचता है ना, हमको दिखता कैसे। अरे ये भी नहीं मालूम, जो ज्ञान की चर्चा करते उनको भी, कि मन क्या है, बुद्धि क्या है और इंद्रियां क्या है, फर्क भी नहीं मालूम। हमारे अपने बारे में हमें कुछ नहीं मालूम और जगत की बातें करते। मैं आपको यही कह रहा हूं, कालिदास को जो कहीं पढ़ने नहीं गया, जिसे लिखते भी नहीं आता, जिस डाल पे बैठा है उसकी शाखा काट रहा है, तो फिर कविताएं महाकाव्य कहां से निकल रहे हैं? अरे वो भीतर हैं। उसके लिए आपका समाज सोचता, आपका संसार सोचता, आपका धर्म सोचता कि सीखना पड़ेगा। अरे सीखे सिखाया है हर व्यक्ति, क्या सीखना पड़ेगा? और सीख के कितने कालिदास हुए? अगर हर हिंदी साहित्य पढ़ने वाला और हिंदी सीखने वाला या भाषा सीखने वाला कवि हो जाता तो हम कालिदास को याद ही क्यों करते? क्यों आज 500, 1000, 50,000 कबीर नहीं है? अरे कोई पढ़ने से कबीर बनेगा? समझते क्यों नहीं है? सब कुछ भीतर है और हम इस भीतर को जानते नहीं है।
आगे Krishna कह रहे हैं, मैं ही सब प्राणियों के हृदय में अंतर्यामी रूप से स्थित हूँ तथा मुझसे ही स्मृति ज्ञान अपोहन होता है और सब वेदों द्वारा मैं ही जानने योग्य हूँ तथा वेदांत का कर्ता और वेदों का जानने वाला भी मैं हूँ। Krishna अर्जुन से इतना ही कह रहे हैं कि अब तू सब बातें बंद कर दे, सब कुछ मैं हूं और जानने योग्य मैं हूं, जो मैं कह रहा हूं वो समझ ले और तेरी सब बातें बंद कर। इस संसार में नाशवान और अविनाशी भी ये दो प्रकार के पुरुष हैं। इनमें संपूर्ण भूत प्राणियों के शरीर तो नाशवान है और जीवात्मा अविनाशी कहा जाता है। सीधी सीधी बात है। इन दोनों से उत्तम पुरुष तो अन्य ही है जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है एवं अविनाशी परमेश्वर और परमात्मा इस प्रकार कहा गया है। ब्यूटीफुल। क्योंकि मैं नाशवान जड़वर्ग क्षेत्र से तथा सर्वथा अतीत हूं और अविनाशी जीवात्मा से भी उत्तम हूं, इसलिए लोक में और वेद में भी पुरुषोत्तम नाम से प्रसिद्ध हूं। अब Krishna कह रहे हैं कि मनुष्य का शरीर नाशवान है, उसके अंदर एक जीवात्मा है जिसे आप आत्मा कहते हैं, वो कभी नहीं मरेगी, वो तो मन बुद्धि लेके फिर अगला जन्म, फिर अगला जन्म, वो कैटालिस्ट है। उसकी उपस्थिति के कारण ये पूरा खेल चलता है। लेकिन Krishna कह रहे हैं कि मैं उससे भी अलग हूं, मैं तो सबसे अलग हूं और तीसरा हूं, इसीलिए मुझे पुरुषोत्तम कहते हैं। तो ये तीसरा कौन है समझ लेना, जो Krishna कहना चाह रहे हैं। मैं कितनी बार कह चुका हूं कि दो डायमेंशन थ्योरी से जगत नहीं बना है, न तीन से ऊपर, यानी अनेक डायमेंशन से जगत बना है। जगत तीन डायमेंशन से बना है और जिसको भी आप ज्ञान कहते या जो भी ये लोग धर्म की बातें करते, इन्हें डायमेंशन का भी पता नहीं है। दो करेंगे, अनेक करेंगे, एक करेंगे, वो करते ही असत्य है। सो Krishna कह रहे हैं कि एक शरीर है जो नाशवान है, एक आत्मा है जो कैटालिस्ट है, उसकी उपस्थिति के कारण ये सारा खेल चल रहा है, और एक तीसरा मैं हूं जो सबको पालता, सब कुछ करता, और वही सब कुछ है। और वो कौन है? पुरुषोत्तम। और ये पुरुषोत्तम कौन है? हमारा दृष्टा, समझ लेना। अगर मैं देखने वाला हूं तो कोई कुछ भी कर रहा है, कौन कर रहा है? मैं ही तो कर रहा हूं। मैं अलग से कर रहा हूं इसलिए मैं देखने वाला नहीं हूं। अगर मैं अपने को भी देख रहा हूं और जगत को भी देख रहा हूं तो आपके भीतर एक भाव आएगा, अरे सब कुछ मैं ही तो कर रहा हूं, सब कुछ मेरी मर्जी से ही तो चल रहा है, बस। तो ये तीसरा है, ये तीसरा है दृष्टा अंतिम में वो देख रहा है और देखने में सब कुछ आ गया, सब कुछ करने वाला हो गया जो देख रहा है। बस इस बात को समझना, थोड़ा भीतर झांकना, ये आप ही की शक्ति है। एक जीवात्मा है जिसे सब लोग आत्मा कहते हैं। Krishna ने फर्क कर दिया कि आत्मा कैटालिस्ट है और उसका काम इतना ही है कि प्राण है एक जन्म से दूसरे जन्म में मन बुद्धि अहंकार को ले जाना, ये उसका काम है, है ना। भले जीवन में कुछ ना करे लेकिन उसकी उपस्थिति से सब होता और ये अंतिम कार्य उसको करना पड़ता। लेकिन मैं दृष्टा हूं और दृष्टा तो दृष्टा होता है। देख रहा हूं दीप क्या कर रहा है, देख रहा हूं कोई क्या कर रहा है, सब कुछ देखता हूं, सूर्य क्या कर रहा है, चांद क्या कर रहा है, मैं सिर्फ देखने वाला हूं और देखने वाला हूं इसलिए सबको पालता, सबको पोसता, सबका ध्यान रखता। जो करता है वो कुछ नहीं करता। आप भी समझ लेना कि आप दृष्टा नहीं है इसलिए करता है, और दृष्टा होते ही आप में एक कला जागेगी, उसके बाद में आप जहां पर भी होंगे आपके भीतर वो शक्ति आएगी और आपको समझ में आने लगेगा कि जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ भी होगा, जो कुछ भी होने वाला है, सब मुझे मालूम है और उसमें मेरी मर्जी सम्मिलित होना जरूरी है। ये दृष्टा का पावर है और उसी पावर के बल पर Krishna कह रहे हैं कि मैं इन सबको मार चुका हूं। उसी पावर के बल पे Krishna कह रहे हैं। आप बिजनेस मीटिंग में पल भर को दृष्टा हो जाएंगे, वो बिजनेस पांच साल में क्या क्या करेगा या ये आदमी कैसा है सब पता चल जाएगा। आप दृष्टा नहीं, आप करता है। और करता कैसे हैं? कमाने गए हैं तो करता हो गए। करता कैसे हैं? उस आदमी के बारे में पहले से सब कुछ जानते हैं। अब पहले से जानते हैं तो दृष्टा कैसे हुए, समझ लेना। और मैं हमेशा कहता हूं, मुझे किसी से भी मिलना है, वो क्या करता है मुझे नहीं पूछना, मुझे बताना भी मत, उसे प्रकट होने दो, उसके मुंह से बोलने दो, और क्षण भर में मैं कह दूंगा काम करना, काम नहीं करना, नमस्कार, बस। क्योंकि दृष्टा है वो सब जानता है। आप करता है तो आपकी चाह उसको ढक लेती, उसके सत्य को, भविष्य को, पूरी लाइन को आपकी चाह ढक लेती। अगर शादी करना ही करना है।
और तीन चार लड़की मना कर चुकी है, पांचवी बड़ी गुणवान लगेगी। उससे गुणवान होना जरूरी नहीं है, लेकिन दृष्टा है, अगर दृष्टा है तो उससे कोई चीज छिपी नहीं है। इस बात को आप समझ गए होंगे। सो अंत में Krishna कह रहे हैं कि जो ज्ञानी पुरुष मुझको इस प्रकार तत्व से पुरुषोत्तम जानता है, वह सर्वज्ञ पुरुष सब प्रकार से निरंतर मुझ वासुदेव परमेश्वर को ही भजता है। इस प्रकार यह अति रहस्य युक्त गोपनीय शास्त्र मेरे द्वारा कहा गया, इसको तत्व से जानकर मनुष्य ज्ञानवान और कृतार्थ हो जाता है। ब्यूटीफुल। Krishna कह रहे हैं कि अति गोपनीय रहस्य मैंने कहा। अगर प्रकृति के सारे रहस्य ही हमें पता चल जाए तो सब कुछ कितना आसान हो जाता है, और आप समझ नहीं रहे हैं। इतने समय से यदि मुझे सुन रहे हैं, आपके लिए सब कुछ बहुत आसान हो गया। रहस्य का पता चल जाए बड़ा आसान हो जाता, और यही रहस्य पता लगाना हो लाखों जन्म लग जाते, इसकी एक परत नहीं खुलती। थोड़ा समझना इस बात को। इसीलिए Krishna कह रहे हैं कि मैंने यह अति गोपनीय और रहस्यपूर्ण बात तुझसे कही है। अति गोपनीय, इसे खोलना छूना आसान नहीं, कहना और मुश्किल। लेकिन अंत में Krishna कह रहे हैं कि जो इन रहस्यों को भीतर महसूस करता है वो ज्ञानवान और कृतार्थ हो जाता है। ज्ञानवान यानी सब कुछ जानता है, और कृतार्थ यानी मैं कुछ नहीं करता, सब महान मेरे को छोड़ के बस, क्योंकि सब में परमात्मा है। सो आप ये विश्वास जाने, हर मनुष्य में पूरा का पूरा ब्रह्मांड है। आइंस्टाइन ने इतने बड़े बड़े सूत्र कहे, इतना बड़ा बड़ा ज्ञान दिया, कहीं लेबोरेटरी नहीं थी आइंस्टाइन के पास। और आज भी न्यूज़पेपर ने एंडोर्स किया है कि आइंस्टाइन ने उस समय जो कहा था कि सूर्य से लेकर पृथ्वी से लेकर सबको ही अपना ग्रेविटेशन बनाता, एंडोर्स कर दिया। अभी क्या आइंस्टाइन होगा, कहाँ गया ज्ञान लेने, और कोई जा सकता ब्रह्मांड में ज्ञान लेने? <laughs> कमाल बात कर रहे। तो ये जादू है, हमें सब पता है।
और सब पता है तो पता लगाना बंद कर लें, कर्म बंद कर लें, सब पता चल जाएगा। दृष्टा हो जाए सब पता चल जाएगा। Thank you very much. कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लें। <laughs>
कैसे अनपढ़ एडिसन 1000 से ऊपर पेटेंट्स रजिस्टर करवाने वाले वैज्ञानिक हो गए? कैसे पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भर रहे धीरू भाई इतने बड़े व्यवसायी हो गए? कम पढ़े लिखे व स्कूली शैतान कैसे स्टीव जॉब्स हो गए? सफलता के पैमाने अनेक, कारण सिर्फ एक, मन की शक्तियां। मन की शक्तियों को जगाने तथा एक सुखी और सफल जीवन जीने के लिए पढ़िए Deep Trivedi की बेस्ट सेलिंग किताब मैं मन हूं। ग्वालों सा जीवन गुजारने के बाद Krishna ने द्वारकाधीश तक का सफर कैसे तय किया? क्या है Krishna के द्वारका बसाने के पीछे की दास्तां? पढ़िए बेस्ट सेलिंग लेखक Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं Krishna हूं।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुख बुक स्टोर्स और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं।
क्या है सफलता का सार सूत्र? क्या है जीवन को खुशियों से भर देने का मूल मंत्र? जीवन जीने का क्या है सही तरीका? क्या है कर्म और फल का संबंध? क्या है जन्म और पुनर्जन्म का रहस्य? Deep Trivedi द्वारा Bhagavad Gita के संपूर्ण 18 अध्यायों के 700 श्लोकों पर की गई इन चर्चाओं में पाइए ऐसे ही कई सवालों के जवाब और समझिए उनके सही अर्थों को।
ये तमाम डीवीडीज आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं।
सर, आपने जैन उसकी बात की, साइंटिस्ट की कोई नहीं हुआ है। तो एक जैन साहब थे, वो कुछ नहीं किया करते थे। तो किसी ने पूछा भाई आप क्या करते हो? उन्होंने कहा मैं साइंटिस्ट हूँ, वैज्ञानिक हूँ। तो आप क्या करते हैं? कि मैं ऑक्सीजन को कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज करता हूँ। <laughs> ऑक्सीजन। <laughs> तो मुझे एक बात और याद आ गई जो मस्ती के ऊपर है। संता जो है बंता के घर के सामने रहते थे। संता ने बंता को फ़ोन किया, बंता देखो आग लग रही है। बंता ने कहा आग लग रही है तो मुझे क्या? तो संता ने कहा अरे तुम्हारे घर में आग लग रही है। तो बंता ने कहा तो तुझे क्या? <laughs> अब, अब छोटा सा प्रश्न जो मैं कहना पूछना चाहता था।
मैं एक चीज कह दूं, मैं अगर जैनों के लिए कह रहा हूं तो उसका एकमात्र कारण ये है कि एक तो वे समझते नहीं और गलतफहमी फैलाते हैं। अभी Krishna को नरक में भेज दिया क्योंकि कर्म खराब है। अब आप में समझ नहीं है, आपका बेस ही गलत है, तो वो चीज फैलना नहीं चाहिए। फैलना Krishna को चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, गर्व।
तो मुझे प्रेम है, मुझे करुणा है सबसे, और ये टैलेंटेड लोग हैं, ऐसा तो नहीं है। अब एक गर्व धर्म का और उनके मुनियों का माया जाल और ऐसा फैलाया है इन्होंने कि आप किसी भी जैन से पूछ लो, ईमानदार होगा तो वो बोलेगा कि हाँ ये बात सही है, लाखों जन्म के पुण्य होते तो जैन घर में जन्म लेते। मैं कहता हूं भाई कुछ ऐसे पाप होते कि अब कोई योनि नहीं मिलती, तब जैनों के यहाँ जन्म लेते। ये कैसा गर्व है? अब उन्होंने माया जाल फैला दिया है और ये फंस रहे हैं, ये फंस रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा है। सो मैं चाहता हूं वे निकले, वे जागे, वे देखें, टैलेंट है, आप बाहर आओ, इन मुनियों के माया जाल से निकलो। वे आपको झूठा गर्व देकर अपना अहंकार पोस रहे हैं, ये तो उनमें भी कुछ नहीं। जब शास्त्र में ही कुछ नहीं है समझना, जब बुद्ध स्वयं आश्चर्यचकित थे कि ये लोग कर क्या रहे हैं, शरीर का कसूर क्या और धर्म और शरीर का संबंध क्या। जो शरीर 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 क्या है शरीर, अरे मन है, उसके ऊपर अनेक चीजें हैं, उसकी गहराई है। सो बुद्ध स्वयं आश्चर्यचकित थे। और फिर एक चीज और समझें, बुद्ध का ज्ञान, बुद्ध का प्रभाव था जो पूरे विश्व में फैल गए। अभी बात बेसिकली जब गलत हो जाती तो वो गलत हो जाती। अब मैं इस गलती को ठीक करना चाहता हूं ताकि ये जो एक मानसिकता है इससे वे भी छूटे और उसके जो थोड़े बहुत हवा में कण घूम के सबको घेरते भारत में, वे लोग भी छूटे, क्योंकि नुकसान मनुष्यता का हो रहा है, मनुष्य का हो रहा है। मेरा कोई शत्रु नहीं है, मुझे सबसे प्रेम है और मेरे मैक्सिमम मित्र ही जैन है, है ना। सो वैसा कुछ भी नहीं है, लेकिन एक जो सिस्टम, एक जो बात, एक जो गलत है, क्योंकि सत्य ये है कि युद्ध और संन्यास में युद्ध सही है, और जो बात निश्चित थी जैनिज्म को मालूम नहीं है तो उनको गले ही नहीं उतर सकती और वे समझ ही नहीं सकते न जीवन को न सत्य को। और ये मुनि लोग फंसाते हैं और ऐसा बुरा फंसाते हैं जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। बुद्ध को भी दीक्षा महावीर ने दी, Krishna को नरक में भेजा, नेमिनाथ से प्रार्थना कर रहे हैं। अब कैसा कैसा गर्व होगा ऐसी बातें सुन के, ऐसी बातें लिख के सुन के कितना गर्व होता। आहा, अरे लाखों जन्म लगते फिर जैन घर में पैदा होते। बोलो अब सब जैन घरों से घूम रहे हैं, अरे भूखे मर रहे हो कमाने के बाद भी।
भगवान के पास दुश्मनी निकालने के हजार रास्ते हैं। एक स्वस्थ जैन लाके बताओ, उनकी मानसिकता ऐसी है। मैं अपने सारे जैन दोस्तों से कहता है ना, आप जिस तरीके से जी रहे हैं और जो मान रहे हैं उसमें शरीर खत्म हो जाता है और खत्म होगा ही। शरीर को भोजन चलाता, अब आपका शरीर कुछ भी एक्सेप्ट नहीं करता, समझ लेना। एक जैन मुनि की कल्पना करें आप तो कैसी आएगी, एकदम मरियल होगा, 35-40 किलो का। एक हिंदू पंडित की कल्पना करें कैसी आएगी, 135 से कम नहीं होगा। <laughs> बराबर है ना। तो ये फर्क है और इस फर्क को हमें मिटाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं वायरस में भी घूम रहा है जैनिज्म, और अननेसेसरली दूसरे लोग भी परेशान हो रहे हैं। सो और फिर उनके मुनियों को तो माफी मांगनी पड़ेगी कि हमारे शास्त्र गलत हैं, जो Krishna को नरक में भेजा उनमें अज्ञान है, और माफी मांगनी ही पड़ेगी, मैं छोड़ने वाला नहीं हूं, लाइन से खड़ा करके माफी मंगवाऊंगा। हाँ, क्योंकि आपके शास्त्रों ने Krishna को नरक में भेजा, इसका मतलब आपके शास्त्र में ज्ञान नहीं है और आपको स्वीकारना पड़ेगा। और नहीं तो एक अलग से नगरी बना के या देश बना के भेज दूंगा, न भोजन आएगा वहां न पानी आएगा, बिल्कुल रहो, वस्त्र भी नहीं चाहिए आपको, तो कितने सज्जन लोग हैं, भेज दूंगा मैं। सो क्वेश्चन,
सर मेरा सवाल ये था, आपने पूर्व जन्म की बात की, तो इसका मतलब पूर्व जन्म होता है तो फिर ये पॉपुलेशन कैसे बढ़ रही है?
चेतना का विस्तार है। हम आज मनुष्य हैं, जो हमारे अंदर अंश है, बरोबर है, एक अंश है, शरीर तो अंश नहीं है। चेतना क्या है, हमारा एक अंश है। अब हर कण यहाँ पर चेतनावान है, है ना। और अब तो ये समझना बड़ा आसान है कि भाई हर कण में, हर एटम में न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन है, और वो एक्टिव है। इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, मतलब वो एक्टिव है, उसमें चेतना है। अब ये बड़े निम्न स्तर की चेतना है और मनुष्य सबसे ऊंचे स्तर की चेतना है। तो ये चेतना का विकास है, हर कण आगे बढ़ रहा है, है ना। वनस्पति, बैक्टीरिया, अमीबा करते करते जानवर गुजरते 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 चेतना का विस्फोट होता तो वो मनुष्य का स्वरूप धारण करता। ये चेतना का विकास है और इसलिए मनुष्य तो बढ़ते ही रहेंगे, क्योंकि चेतना जीवन भर कण थोड़ी रहेगी, सब चीज आगे बढ़ रही है।
तो ये जो नए पुरुष जो इस तरह बनते हैं तो उनका तो वो पहला जन्म ही हो, पहला जन्म।
हाँ, होता है ना।
हाँ दीप सर
हाँ। <laughs>
हाँ, आपने कहा ना Krishna ने अपरिग्रह Bhagavad Gita में दो जगह कहा है
हाँ परिग्रह कहाँ है ना? कौन मना कर रहा है?
चौथे चौथे और अठारह अध्याय में। तो वो महावीर के परिग्रह और अपरिग्रह से कैसे अलग होता है?
कहाँ है ना? देखो, वहाँ पर शब्द उपयोग किया गया है और Krishna कह रहे हैं, मतलब Krishna जानते हैं कि परिग्रहण क्या होता है। परिग्रहण का अर्थ ये नहीं होता कि बाहर कुछ ना हो। परिग्रहण का अर्थ है बाहर कितना भी हो भीतर ना हो, है ना, उसको परिग्रहण कहते हैं कि मेरा कुछ भी नहीं है। अभी क्या है, धन बाहर है, तो ये क्या सिखाते, धन छोड़ दो, है ना। फिर पेपर में छपवाते इसने दीक्षा ली, अच्छा खासा जवान व्यक्ति है, है ना, आगे बढ़ सकता था, जी सकता था, उसकी संपत्ति दान करवा देते। जाती कहाँ, उन्हीं के पास आती, घूम फिर के फिर देरासर बनाएंगे और ये बनाएंगे और जैनिज्म फैलाएंगे और कन्वर्ट करेंगे, पूरी इच्छाएं रहती है, होता कुछ भी नहीं है। हाँ, चुपचाप, क्योंकि सब मन में खूब रहता है। तो वो परिग्रहण नहीं है, शब्द का उपयोग है। अगर बाहर कुछ नहीं होगा तो काम कैसे चलेगा? बाहर कुछ भी हो भीतर नहीं होना चाहिए। बाहर द्वारका हो, मजा लेना है, भीतर द्वारका होगी तो तकलीफ होगी। बाहर धन हो, बाहर घर हो, बाहर गाड़ियां हो तो क्या तकलीफ है। लेकिन अगर परिग्रहण होगा, अगर गाड़ियां मेरी होगी तो क्या होगा? तो फिर गाड़ी को कुछ होगा, कल उठ के नुकसान हो जाएगा, गाड़ी बिक जाएगी तो दुख होगा। हाँ, तो भीतर नहीं घुसना चाहिए, उसको परिग्रहण कहते हैं। और उनके परिग्रहण की भाषा में बाहर ही नहीं होना चाहिए। अरे बाहर नहीं होगा तो फिर तो महावीर स्वामी बन के घूमना पड़ेगा, ये दिक्कत है।
और आपने कहा इच्छा रहित होना चाहिए मनुष्य को, जैसे Krishna भी है, उसके बारे में एक बोलना था मेरे को। Bhagavad Gita की जो बुक है उसके ऊपर ही Bhagavad Gita का संदेश है कि तुम जीवन रथ पे बैठ जाओ, पीछे आगे Krishna को दे दो, वो जहाँ ले जाए, इच्छा रहित, अहंकार रहित, ममता रहित, सब रहित हो जाओ।
बस वही तो बात है। रथ की लगाम प्रकृति के हाथ में दे दो, हमको पीछे बैठना है और उसको भी रथ फिर हमारे हिसाब से चलाना है।
बस।
ऐसा भी नहीं है, वो भी बड़ा करुणावान है, परफेक्ट है। मतलब अर्जुन का रथ Krishna वहां ही खड़ा करते हैं जहां अर्जुन कहता है, लेकिन सारथी सारथी होता है। तो हम अपना रथ खुद चला रहे हैं, वही हम समझाते कि रथ की कमान Krishna के हाथ में दे दो, शरणागति स्वीकार लो।
दीप सर एक सवाल है कि पुरुषोत्तम कौन है ये आपने कहा वो दृष्टा है। तो पुरुषोत्तम दृष्टा है और आत्मा कैटलिस्ट है तो ये दोनों एक है या अलग है?
अलग है ना,
अच्छा उन दोनों का हाँ हाँ।
वही तो Krishna समझा रहे हैं। ऐसा है, Krishna ये क्यों कह रहे हैं कि पूरी दुनिया कंफ्यूज है, एक शरीर एक आत्मा है। अब दो डायमेंशन थ्योरी नहीं है, दो चीज नहीं हो सकती, तीन चीज हो सकती है, समझे आप? तो एक शरीर है, एक आत्मा है और एक पुरुषोत्तम है, श्रेष्ठ पुरुष, जो इन सबसे अलग है। Krishna कह रहे हैं वो सबसे अलग है, है ना, वो दृष्टा है। आत्मा इतना कर्म तो करती कि उसकी उपस्थिति में वो कैटलिस्ट बन के अंदर पड़ी रहती है ना, तो जब तक वो रहती हमको दिखता, आंख नहीं जाती, मरने पे हमारी आंख नहीं जाती, लेकिन दिखना बंद हो जाता। स्टमक रहता, लीवर लेता, लेकिन भूख नहीं लगती, सांस नहीं ले पाते। क्यों? क्योंकि कैटलिस्ट चला गया। तो कैटलिस्ट इतना काम तो करता कि वो भीतर रहता और उसकी उपस्थिति में सब कार्य होता, और एक जगह वो करता भी कि हमारे मन इंद्रियों को लेकर अगले शरीर में ले जाता, तो ये काम भी करता। Krishna कह रहे हैं तीसरा हूं मैं, सबसे अलग, जो इन दोनों के खेल को देखता, तो देखने वाला हूं, तीसरा हूं, परम पुरुष हूं, पुरुषोत्तम हूं।
ये दृष्टा, उपद्रष्टा एंड साक्षी भाव में अंतर क्या है और उसकी पहचान क्या है?
एक ही बात है, एक ही बात है, अलग अलग शब्द हैं, अलग अलग शब्द हैं। उपद्रष्टा एक्सप्लेन एक्सप्लेन किया है, नहीं, उपद्रष्टा मतलब दृष्टा और साक्षी।
हाँ,
देखो आप समझे, उपद्रष्टा मतलब दृष्टा और साक्षी, लेकिन आज तक किसी ने समझाया नहीं कि साक्षी क्या होता है या दृष्टा क्या होता है।
उपद्रष्टा मतलब क्या आपने बोला? उपद्रष्टा मतलब दृष्टा एंड साक्षी,
उपद्रष्टा, दृष्टा और साक्षी एक ही बात है, बरोबर। अब साक्षी कहने से या दृष्टा कहने से ये शब्द सबने उपयोग किया, तो Krishna ने क्या कहा, समझाया कि दृष्टा होता क्या है। तो Krishna ने कहा कि दृष्टा वास्तव में उपद्रष्टा है, वो डायरेक्ट नहीं देखता, वो ये देखता है कि आंख ने क्या देखा, वो ये देखता है कि बुद्धि ने क्या सोचा।
वो तो स्थूल लेवल पर।
आप समझे नहीं।
हम्म,
अभी क्या है, जैसे कोई कहे साक्षी है, तो उसमें गलतफहमी आदमी पालता है कि साक्षी क्या है।
हाँ ठीक है। साक्षी में दो लोग हैं, एक एक जो शरीर जो स्थूल है और एक जो विटनेस कर रहा है फ्रॉम विद इन शरीर, शरीर के अंदर में भी एक आत्मा जिसको कह सकते हैं, वो दृष्टा भाव से देख रही है, तो उसको दृष्टा कह रहे हैं। दोनों में कुछ ना कुछ तो अंतर है सर।
अरे आप समझ क्यों नहीं रहे? फिर से मैं फिर से समझाता हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कि मैं समझाऊं और कोई समझे ना।
हाँ बोलिए। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
मैं भी Krishna जैसा हूं, अठारह अध्याय गीता चलाऊंगा।
नहीं, नहीं, ठीक है, तो
एक मिनट, एक मिनट, इनका सवाल देखो, ऐसा है, ये शब्द हैं, दृष्टा साक्षी, ये दोनों शब्द हैं, बरोबर है।
ठीक है।
सभी शास्त्रों ने, सभी ज्ञानियों ने इन दो शब्दों का उपयोग किया। Krishna ने भी बार बार दृष्टा और साक्षी का उपयोग किया। फिर एक श्लोक में उन्होंने कहा कि साक्षी यानी उपद्रष्टा, यानी उन्होंने दृष्टा और साक्षी को डिफाइन किया, उसकी परिभाषा दी कि वो क्या है। तो उपद्रष्टा यानी अभी वो नहीं देखता है, वो नहीं सुनता है, अभी सुन कौन रहा है? आप। और वो कौन है? वो देख रहा है, उपद्रष्टा है। अभी देख कौन रहे हैं? आप। वो क्या है? Krishna कह रहे हैं कि दृष्टा यानी उपद्रष्टा, साक्षी यानी उपद्रष्टा। और उपद्रष्टा क्या? कि वो ये देख रहा है कि आप देख रहे हैं, देख आप रहे हैं, वो सिर्फ इतना देख रहा है कि आप देख रहे हैं। उपद्रष्टा यानी दृष्टा के ऊपर दृष्टा। सो डिफाइन किया कि आप गलतफहमी ना पालें, एक्चुअल में क्या है ये समझाने की कोशिश करी कि देख आंख रही है, वो क्या है? वो ये देख रहा है कि आपकी आंख ने क्या देखा, क्या समझा और क्या किया, वो सब देख रहा है, वो अलग है।
ये परमात्मा का परम धाम से आशय है, परमात्मा का परम धाम से क्या आशय है? स्व प्र, स्वयं प्रकाशित परमात्मा से क्या आशय है?
स्वयं प्रकाशित मैंने कहा तो सही, अगर बाहर के किसी भी प्रभाव से मैं प्रभावित नहीं होता तो मैं स्वयं प्रकाशित हो गया, बस। अभी Krishna ने गीता कही, किसी चीज से प्रभावित है?
नहीं।
मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूं, वो किसी चीज से प्रभावित है, समझना आप। कबीर ने दोहे कहे, वो किसी चीज से प्रभावित है? नहीं। एडिसन ने लाइट खोजी, वो किसी चीज से प्रभावित है? नहीं। बाहर की किसी चीज से कोई प्रभावित नहीं है, या जो प्रभावित नहीं है, जो प्रकाश अपने भीतर से ले रहा है और जिसको प्रकाश डायरेक्ट परमात्मा भेज रहा है, वो स्वयं प्रकाशित है। आप ऐसा समझें कि हमारा जीवन कायदे से क्या है, हम माध्यम हैं, हम मीडियम हैं, हम बीच में हैं। हमारे बाहर संसार है, बरोबर है, यहां पर हम हैं और ऊपर परमात्मा है। अब कायदे से हमें क्या करना चाहिए? कर्म नहीं करना है, प्रयत्न नहीं करना है, इच्छा नहीं करना है, वो जो भेजे वो निकाल देना है और यहां से जो मिले वो वहां भिजवा देना है, बस। तो हमें कर्म क्यों करना है?
तो यहाँ पे ये आठ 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 घंटे की थ्योरी नहीं लागू होगी।
होगी ना, क्यों नहीं होगी?
तो आप कर रहे हैं कर्म नहीं करना है, कर्म तो करना ही है, लेकिन कर्तापन के अभाव।
वो कर्म नहीं हुआ ना, अरे आप समझे नहीं, वो डिसाइड करेगा आपको आठ घंटे करना है, दो घंटे करना है, क्या करना है और क्या करना है।
हम्म, हम्म। अच्छा,
अभी हम डिसाइड करते किस धंधे में फायदा है।
ओके।
वो तो ये कह सकता कि फायदा तो अटारी की नौकरी में स्टीव जॉब्स, लेकिन मैं कह रहा हूं नौकरी छोड़ दे। फायदा तो पढ़ने में है, लेकिन मैं कह रहा हूं स्कूल छोड़ दे।
वो तो ये कह रहा है। सो वो जो कह रहा है वो करना है। हो सकता है आपको जीवन में दस घंटे मेहनत करनी पड़े, पूरे जीवन की कमाई मिल जाए, है ना, वो उसके हाथ में। तो आठ घंटे का अर्थ एक सामान्य बात बताई, बट करना वो है जो वो करवाए। फिर उसमें घाटा हो तो होने दो, नुकसान हो होने दो, सड़क पे आ जाए आने दो, भूखों मरे मरने दो, लेकिन करना वो है जो वो भेज रहा है, बस। तो वो भेजे वो बाहर देना है, और आपने जैसे ही बाहर देंगे तो बाहर से बहुत कुछ मिलेगा, वो उस तक पहुंचाना है कि देख भाई तुमने बोला था वो किया और ये ये मिला, तेरी लीला तू जाने, है ना। उसने जो क्राइस्ट को भेजा, क्राइस्ट ने निकाला। फिर संसार ने क्राइस्ट को सूली दी, उसने परमात्मा को बोला तू जाने तेरी मर्जी पूरी, है ना। मेरे को जो भेजा निकाल दिया, यहां से जो भेजा तुझे दे दिया, मैं तो माध्यम हूं, निमित्त हूं तेरे लिए। तो बड़ी सीधी बात है, हम निमित्त हैं, लेकिन वो क्या कह रहा है, बस यही आके सब जन उलझ जाते। तो वो ये कह रहा है कि आप अपनी चिंता मत करो, आप बाहर से प्रकाश मत लो, बस मैं कह रहा हूं वो करो। अब वो कह रहा है स्टीव जॉब्स को कि संन्यास में मजा है, स्कूल नहीं जाने में मजा है। अब स्टीव जॉब्स अगर प्रकाश बाहर से लेगा तो वो सोचेगा कि स्कूल नहीं जाऊंगा तो अनपढ़ रह जाऊंगा, है ना, अच्छी खासी नौकरी छोड़ दूंगा तो भूखों मरूंगा। तो हम प्रकाश बाहर से ले रहे हैं, वो प्रकाश भीतर से ले रहा है, बस इसलिए वो स्टीव जॉब्स है। तो प्रकाश भीतर से ले रहे हैं, बाहर के प्रभाव की चिंता क्या, तूने कह दिया ना, बस। वो हमसे ज्यादा जानता है, वो हमारी फिक्र हमसे ज्यादा करता है, वो हमसे शक्तिशाली है। उसने कह दिया, फिर कारण क्यों पूछना, कैलकुलेशन क्यों करना, बस आसान नहीं है, लेकिन सत्य यही है।
नहीं, इसमें ये शरण में जाना, इसका मतलब स्टीव जॉब का एग्जाम्पल आप दे रहे हैं। स्टीव जॉब परमात्मा की शरण में चला गया, अब उसके इशारों पे, उसके इंस्ट्रक्शंस पे,
वो मैं आपको समय में डिटेल में समझाऊंगा शरण में जाना किसको कहते हैं, क्योंकि ये इतना आसान नहीं है।
हाँ।
अभी मैं गीता कह रहा हूं, Krishna जहां जितना कह रहे हैं उतना बोल रहा हूं। अब शरण में जाने का अर्थ है कि आपको अपनी पूरी सिस्टम समझनी पड़ेगी, फिर उसकी आवाज क्या, आपकी आवाज क्या, संसार की आवाज क्या, प्रभाव क्या, एग्जैक्ट समझना पड़ेगा। तो मैं एग्जैक्ट समझाऊंगा कि ये देखो इतनी आवाजों में ये आवाज उसकी, तो वो समझ में आएगा। तो उस आवाज की शरण हो जाओ, बस उस आवाज की शरण हो जाओ। तुमने कहा मैंने कर दिया, सोचा भी नहीं, बस तुमने कहा मैंने किया, मेरी चिंता नहीं, अब तेरी चिंता।
सर आज आपने कहा ना कि हम, सर आज आपने कहा कि हम आए हैं अपने प्लानिंग से नहीं, जा, जाएंगे भी नहीं, तो फिर बीच में हम कैसे चल रहे हैं?
बीच में हमें चलना नहीं चाहिए, उसकी मर्जी चलना चाहिए। हम नहीं चल रहे हैं।
हाँ, तो कैसे कैसे करें डे टू डे लाइफ में?
आप बाहर का पूरा ज्ञान छोड़ दो। ये मैंने क्या बताया, ये एक बड़ी सिस्टम है, अंदर अनुभव आ जाएगा तो, तो आप पूछेंगे ही नहीं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप पंद्रह मिनट आधा घंटा दृष्टा बनने की कोशिश करें, है ना। आपको कुछ नहीं करना है, अगर ये बात समझ में आ गई तो आपको एडिसन, आइंस्टाइन, बिल गेट्स बनने से रोक कौन सकता है? वो तो बन ही जाएंगे आप। लेकिन यही तो आसान है, करना बड़ा आसान है, करना छोड़ना बड़ा मुश्किल है। उल्टी दुनिया हो गई, दुनिया उल्टी कर दी गई जो होना नहीं चाहिए थी। और ये किसने करी? दुख होता है, ज्ञानियों ने करी। ज्ञान न दिया होता, मनुष्य भ्रमित न होता, टेंशन फ्री होता। आप आते मर्जी से नहीं, जाते मर्जी से नहीं, तो जी कैसे सकते मर्जी से?
हाँ। हाँ वही तो, तो अभी कैसे करें?
क्या पाना क्या खोना ये आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं? बस हम कर रहे हैं, और हम फिर ढूंढ ढूंढ के जितने भी हीरे लाते हैं वो हीरे सब परेशान कर रहे हैं, है ना। उसका भेजा हीरा कोहिनूर हम तक पहुंच नहीं रहा है, और हम जने कैसे कैसे पत्थर कंकर चुन के ले आए हैं, और वही पत्थर कंकर हमको काट रहे हैं, और हम कहते हैं जीवन परेशानी का घर है, था ही नहीं। आपके लिए सब कुछ स्पेशल उसने रखा है, आप उसकी सुनते ही नहीं। मैं नहीं करूंगा तो क्या होगा? बस अभी मैं पूछता हूं, आप देखने का कर्म कर रहे हैं कि दिख रहा है?
ऑटोमेटिक दिख रहा है।
सुनने का, भूख लगने का, खाना पचाने का, इनमें से एक भी चीज आप करेंगे ना, ऊपर चले जाएंगे। तो फिर यहां क्या कर रहे हैं? जीवन बना लेंगे, तय कर लेंगे, मैं हिंदू, मैं मुस्लिम, मैं सिख, मैं ईसाई, ये धर्म, ये सोमवार, ये मंगलवार आप तय कर लेंगे, ये डिग्री, ये बिजनेस, ये परिवार आप तय करेंगे। हम हैं कौन, क्यों तय कर रहे हैं? लेकिन इतनी फोर्स है, इतनी फोर्स है बाहर, और ऐसा माया जाल है अज्ञान का कि कोई मानता ही नहीं। मैं कितना कहता हूं, एक मनुष्य जीवित है, उसका परमात्मा जीवित है, तीसरा आदमी झांकता ही क्यों उसके जीवन में? लेकिन यहां तो जिसको देखो, ये ऋतिक रोशन, उसका क्या होगा?
अरे तुम क्यों किसी के जीवन में झांकते हो? सुना, कान में पड़ गया तो भी नहीं सुना, क्योंकि हमारे उसका कोई ताल्लुक नहीं है। याद कैसे रहता है? मुझे आश्चर्य होता है कि याद कैसे रहती है बकवासें। जो बकवास है मेरे काम की नहीं है, वो मुझे याद कैसे रहती है? कोई मैं सिस्टम हूं कि कचरा पेटी हूं? डाले ही जाओ, डाले ही जाओ बस। अरे यूज ही नहीं आ रही है, यूज ही नहीं हो रहा है। अभी ऋतिक रोशन ने शादी करी कि नहीं, करेगा कि नहीं, वो शाहरुख खान क्या करेगा, वो कुछ भी करेगा, आपको अगली फिल्म में हीरोइन नहीं बनाएगा। <laughs> सो हम क्यों पूछें हमें क्या करना, और गलती से सुन भी लिया तो आपके पास वो शक्ति है, सुनते ही भूल गए, बेकार की बात है, जीवन में याद नहीं आएगा। अरे नाम ही याद नहीं आते, क्या करना है?
सर इसके लिए आपकी ये बहुत बहुत अच्छी लगती है कि मैं हूँ और मेरे पास अभी ये एक पल है और ये पल में मुझे क्या करना है बस उतना ही समझ में आता है।
वो तो सबको मालूम है, लेकिन वो करने में डर लगता है। <laughs>
यही करते जाना है बस, सामने क्या है वही
वो करने में डर लगता है, और गलती से करने जाए तो दस जने रोकने आ जाते हैं, क्या कर रहा है।
वो एक पल की बात बहुत अच्छी लगती है कि मैं हूँ और एक पल है।
अरे अरे बहुत फ्लो है परमात्मा और प्रकृति, हम दोनों का रास है जीवन, और ऐसा फ्लो है कि मालूम ही नहीं पड़ता कब पैदा हुए, कब चले गए। जब वो मालूम नहीं पड़ता तो कब जिए ये क्यों मालूम पड़ता है? क्योंकि हम कष्ट में हैं। आप मस्ती में होते हो जब, मालूम ही नहीं पड़ता है, फट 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 फट, तो पूरा जीवन नहीं मालूम पड़ता। उसको एडिसन, आइंस्टाइन, Krishna, बुद्ध, महावीर कहते हैं। मालूम ही नहीं है, आप चिल्ला रहे हैं बाहर बैठे बैठे, Krishna को तीर लगाना, महावीर को बीमारी हुई ना, उनको तो मालूम ही नहीं है। महावीर को जब पेचिस की बीमारी हुई और सबको लगे कि कितनी दर्दनाक बीमारी है, और आसपास वाले सारे शिष्य परेशान, महावीर को कोई परेशानी नहीं थी। सब जने बोले इलाज कराओ बदनामी होगी, क्योंकि यहां पर शिष्य का अर्थ क्या है, दुकान बंद नहीं होनी चाहिए। शिष्य को कोई महावीर की चिंता नहीं थी, यहां पर किसी को Krishna की चिंता नहीं है। इन पंडितों को एक ही चिंता है कि Krishna बदनाम हो गए तो हमारे धंधे का क्या होगा। समझे आप? हर एक को अपनी दुकान की चिंता है, यहाँ किसी को किसी की चिंता नहीं है। सो वो महावीर के पीछे पड़े, आप इलाज कराओ, लोग बाग ऐसा देखेंगे तो कोई पास में ही नहीं आएगा।
अरे वो महावीर का शरीर देखने आ रहे हैं कि महावीर का ज्ञान देखने आ रहे हैं? अरे वो ही तो देखने लायक चीज है कि इतनी खतरनाक बीमारी में इतना तड़प रहा है ये मनुष्य, ऐसा हमको लगता है। हम उनकी जगह होते तो सुसाइड कर लेते, और चेहरे पे फिर भी प्रसन्नता है। अरे यही तो देखने लायक चीज थी। वो शिष्य पीछे पड़ गए, नहीं नहीं ये नहीं, अरे यही तो देखने लायक चीज है, ये कोई समझ ही नहीं सकता। मैं क्या कहूं, इसीलिए मैं कहता हूं महावीर को किसने मारा? जैनों ने। Krishna को किसने मारा? हिंदुओं ने। और क्राइस्ट को किसने मारा? क्रिश्चियनों ने। ये कहना ही मत, ये कभी मत कहना कि क्राइस्ट को यहूदियों ने सूली पे लटकाया। उन्होंने तो एक बार लटकाया, ये क्रिश्चियन रोज रोज लटका रहे हैं। ये दिक्कत है मुझे, और कुछ नहीं कर रहे हैं, दुकान चलाने के लिए लटका रहे हैं बस। हर कोई किसी को लटका रहा है। <laughs>
दीप जी, वेबकास्ट से कपिल जी पूछते हैं कि जो दृष्टा होते हैं वो एक तरह से अनइन्वॉल्व होते हैं, मतलब चीज़ों से।
हम्म,
जो फल की इच्छा किए बिना कर्म करते हैं एक तरह से वो भी अनइन्वॉल्व होते हैं।
बरोबर है,
तो क्या ये दोनों बात एक है या इनका कोई कनेक्शन है?
वेरी गुड क्वेश्चन है। ये सब जने सुन लेना, धर्म की एक ही बात है, कोई एक बात पकड़ लोगे सारी चीज ऑटोमेटिक हो जाएगी। एक ही, ये अलग अलग कुछ भी नहीं है। कर्म करो पर फल की चिंता मत करो, अंतःकरण की शुद्धि, बाहर कनेक्शन काट दो, है ना, परमात्मा की शरण जाओ, दृष्टा बन जाओ, कर्तापन त्याग दो, एक ही बात है। कोई एक जो समझ में आए ट्राई करना शुरू कर दो, सब आ जाएगा। ये अलग अलग है ही नहीं। ये तो महान ज्ञानी लोग कहते हैं। मुझे बताओ, अगर मेरे में कर्तापन नहीं है तो फल की इच्छा हो सकती नहीं। कर्तापन नहीं है तो दृष्टा अपने आप हो गया कि नहीं हो गया? अगर मेरे में कर्तापन नहीं है तो बाहर के संसार से कनेक्शन हाथों हाथ कट गया कि नहीं? तो एक ही बात है। ये कहां से ले आते हैं ये लोग कि पहले कर्तापन हटाओ, फिर फल की इच्छा हटाओ, फिर दृष्टा बनो। अरे तुमको मालूम ही नहीं, शब्द बोले चले जा रहे हो। इसीलिए मैं सबसे कहता हूं, ये शब्द कोरे होते हैं, मत पड़ो शब्दों के भ्रम में। एक गुण काफी है, एक गुण काफी है, बस एक गुण काफी है बस। और हजारों गुण Krishna कह रहे हैं, एक अपना लो बहुत है, एक भी गुण बाकी रह जाए तो मेरे पास आना, मैं हर गुण डिफाइन करूंगा। मैं Krishna लाओजू, हम लोग वैज्ञानिक भाषा बोलते हैं, सीधा सीधा सत्य जानते और बोलते हैं, ये हवाई बातें नहीं करते। इसलिए एक गुण आया, एक ही गुण है, बस ये है कि भाई क्या है, आपको एस्प्रो रास नहीं आ रही तो एनासिन ले लो, एनासिन रास नहीं आ रही तो कॉम्बीफ्लेम ले लो। सबका काम एक ही है, सर दर्द बंद करना बस।
<laughs>
हेलो सर।
हाँ प्लीज।
तो ऐसा है कि मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे जीवात्मा इसमें लिखा है, जीवात्मा एक शरीर से दूसरे शरीर में जाता है तो अपने साथ साथ इंद्रियों को और मन को भी ले जाता है। तो ये इंद्रियां, मन, बुद्धि, अहंकार, ये तो स्थूल चीजें हुई, तो ये कैसे जाते हैं? ये एक तो पहली बात समझ ले, जड़ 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 जड़
स्थूल चीजें एक भी नहीं है। अगेन हम बोल नहीं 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 नहीं, सब में जान है। अरे एक एटम में जान है।
नहीं वो तो ठीक है, लेकिन फिर भी जैसे अब इसके पहले एक, एक सूत्र में बताया था जड़ और
अरे और कमाल मत करो, मैं बता रहा हूं, है ना।
चेतन, दो दोनों चीजें अलग अलग बताई थी।
मन, बुद्धि, अहंकार, शरीर, है ना, ये सबके सब जड़ हैं। जड़ कैसे हैं? ये जड़ क्यों है? क्योंकि आप हैं जीवात्मा और आपका कनेक्शन बाहर संसार से बिठाते हैं, जो है नहीं, तो जो है नहीं वो क्या हुआ?
बराबर।
जड़ है। वो बात खत्म हो गई। अब आप कह रहे हैं कि बुद्धि, मन, इंद्रियों का शारीरिक अस्तित्व है, इसमें से किसी का भी कुछ भी शारीरिक अस्तित्व नहीं है, फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है।
इंद्रियों का तो है ना सर, अभी आपने थोड़ी देर पहले बताया कि आंखें, आंखें तो रहती है, आदमी मर जाएगा आंखें रहेगी, देख नहीं पाता है।
आपकी आंखें थोड़ी जा रही है। <laughs> अरे आप कैसा कमाल कर रहे हो?
आंखों का जो मतलब वो गुण है जो देखना, दृश्य देखना।
प्लीज प्लीज, आप अंधे भी पैदा हो सकते हो। आंखें कहां जा रही है? ये दो जगत एक साथ चल रहे हैं। एक अदृश्य जगत जो परमात्मा का जगत है और जो सब कुछ डिसाइड कर रहा है उसी में शक्ति है, और एक दृश्यमान जगत है जो हमें आंख से दिख रहा है, जो असत्य है। दो जगत एक साथ चल रहे हैं। अब जीवात्मा भी अदृश्य, परमात्मा भी अदृश्य, इंद्रियां भी अदृश्य, मन भी अदृश्य, बुद्धि भी अदृश्य, अहंकार भी अदृश्य, है ना। अब विज्ञान क्या कहेगा? विज्ञान क्या कहेगा? ये ब्रेन है, वो दृश्यमान है। अब वो लोग समझते नहीं है। ये ब्रेन दृश्यमान है तो करता क्या है? बोले सोचता है। अच्छा, तो ये ब्रेन करता क्या है? बोले याद रखता है। अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। अब एक काम करो, मेरे को ये चालीस चीजें ना वापस भूल जानी है, निकाल दो ना ऑपरेशन करके। कहाँ है वो? गायब है। है क्या? अदृश्य है, अदृश्य है, अदृश्य है, समझ लेना। तो जो कुछ भी आपकी इंद्रियां हैं, अभी आप क्या सोचते हो? भूख, अब भूख तो इंद्रियों ने लगाई, लेकिन भूख है कहाँ? फिजिकल एग्जिस्टेंस है भूख का, भूख का फिजिकल एग्जिस्टेंस है, सब चीज फीलिंग है, सारी चीजें फीलिंग है, और ये फीलिंग से फीलिंग में खेल रहे हैं, तो फीलिंग सारी की सारी लेके जाती, बस फीलिंग सारी की सारी लेके जाती और उस हिसाब से अगला जन्म हो जाता।
और फिर मेमोरी, मेमोरी जाती नहीं जाती, इसका क्या? मेमोरी जो भी इधर यहाँ पे हम, हमने जो भी इंद्रियों से ग्रहण किया।
वो नहीं जाता। आप समझो इस चीज को, मैं समय में समझाऊंगा। अभी आपने जो कुछ भी इस जन्म में सीखा है मायावी जगत का, वो आपके साथ नहीं जाता, है ना। वो साथ में जाता होता तो आप कभी किसी को नहीं कहते कि सात जन्म में तेरा साथ निभाऊंगा। आपको मालूम है पचास जन्म से अलग अलग के साथ रहते आ रहे हैं, तो वो साथ नहीं जाता।
<laughs>
आपका इस संसार का कुछ भी ज्ञान साथ में नहीं जाता। उसका सूक्ष्म, सूक्ष्म यानी आपके भाव। मैंने इसलिए समझाया कि अगर आप भूखे रहते हैं, कष्ट पालते हैं, समझें, और काफी कष्ट उठा रहे हैं जीवन में, तो मन की भाषा अलग है, बुद्धि की भाषा अलग है। तो मन ये समझता है कि भाई आपको कष्ट में ही रहना है, है ना। तो आपकी सारी शक्तियां ही ऐसी हो जाती कि आप मेहनत कर करके थक जाएंगे ना तो भी नहीं कमा पाएंगे, ऐसा मन हो जाएगा, ऐसी बुद्धि हो जाएगी, ऐसा जीवन हो जाएगा, ऐसी जगह जाएंगे, क्योंकि आकर्षित आप है, इच्छा आपकी पूरी हो रही है, परमात्मा की नहीं। ये मैं समय में समझाऊंगा। आप ही की इच्छा है, है ना, आप ही की इच्छा है। ये आप सोचते हैं कि मैं भूखे रहूंगा और सात सोमवार करूंगी तो अच्छा पति मिलेगा, ये आप ही सोच रहे हैं, हकीकत में तो ऐसा नहीं है। तो वो क्या सोच रहा है, इसको भूखे रहना है, समझ लेना। उसकी भाषा अलग है, आपने दुनिया में एक अलग भाषा बना रखी है, इसीलिए तो इतना संकट है संसार में। सो आपके साथ आपका सूक्ष्म सब कुछ चला जाता, सूक्ष्म सब कुछ चला जाता। सो कहीं पे भी ये मत सोचो आंख जाएगी, कान जाएगा, वो नहीं जाएगा, शरीर जाएगा, वो नहीं जाएगा, आपका धर्म जाएगा, वो नहीं जाएगा। आप यहाँ पर खूब चिल्ला रहे हैं मैं हिंदू, मैं हिंदू या मैं मुसलमान, अगले जन्म में आप कहाँ पैदा होंगे, कौन सी कंट्री में पैदा होंगे, आप क्या जाने, सो इस जन्म का कुछ भी साथ नहीं जाएगा। फिर इस जन्म में आप बोल देते मैं क्रिश्चियन हूं, अरे पिछले जन्म में तो मुसलमान था, फिर क्रिश्चियन कैसे हो गया? नहीं नहीं पक्का क्रिश्चियन हूं। फिर फिर हिंदू हो जाते, अरे कर क्या रहे हैं हम? यही तो मैं समझा रहा हूं कि इस जन्म का कुछ भी सत्य नहीं है, उसी को सत्य मान रहे हैं, उसी हेतु कोशिश कर रहे हैं, उसी में अहंकार पाल रहे हैं जो आप है ही नहीं। यही तो दुख की बात है।
सो आपके साथ सूक्ष्म जाएगा, इसलिए अपने साथ कुछ भी करते वक्त भीतर देखो। Krishna कह रहे ना कि सत्व का परिणाम भीतर खुशी, मस्ती और शांति है। अगर वो मिलती है तो आप सही राह पे हैं, नहीं तो गलत राह पे हैं। जन्मों जन्मांतर कष्ट पाएंगे, इसलिए धर्म कष्ट के पक्ष में नहीं है। ये जो भी कष्ट देने की बात कर रहे हैं ना, वो परेशान कर रहे हैं, जानते नहीं है या दुश्मनी निकाल रहे हैं, जो भी हो।
अ, अभी जैसे आप बता रहे हैं कि जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, जो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन हम लेते रहते हैं तो उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। तो फेसबुक का उदाहरण ले, हम तो कई घंटे फेसबुक पर वेस्ट करते हैं, इन द सेंस कुछ न कुछ। अभी मार्क ज़करबर्ग ने तो अपना काम किया फेसबुक इन्वेंट करके ना, he has reached the highest, लेकिन आ, उस उसका परिणाम जो हो रहा है कि कई लोग मतलब they are wasting their time on Facebook. तो कैसे
उसमें मार्क जकरबर्ग उसके लिए कैसे जवाबदार है? उसने तो इतना बढ़िया इंस्ट्रूमेंट दिया। हम मनुष्य वो बीमारी है कि अच्छे से अच्छी चीज को बुरा कैसे बना करना और उसमें से बुराई ओढ़ के कैसे अपने को खत्म करना, यही हमको आता है ना। मोबाइल अच्छा है, व्हाट्सअप अच्छा है, मूवीज अच्छी है, रिकॉर्डिंग हो रही है गानों की, वरना तानसेन ने गाया वो गाया, फिर क्या करते उसका, चला गया वो गाना, है ना। तो हमको तो सब कुछ अच्छा दिया है, लेकिन हम क्या करते, यहाँ पर मोबाइल के बगैर कोई जी नहीं सकता, और मोबाइल पे करता क्या है, भगवान ही मालिक है ना। सो यही दिक्कत है, जो यूजफुल चीजें हमें दी जाती हम उसका भी दुरुपयोग खोज लेते, बस यही हमारी विशेषता है। So thank you very much.
Krishna Krishna का बचपन कैसा गुजरा? Krishna राधा का प्यार क्या था? Krishna ने कितने विवाह किए? Krishna की चाइल्ड साइकोलॉजी क्या थी? Krishna ने ग्वाले से द्वारकाधीश तक का सफर कैसे तय किया? ये यादव स्थली क्या है? इन तमाम सवालों के जवाब जानिए।
Deep Trivedi द्वारा लिखित किताब
मैं Krishna हूँ। ये किताब Krishna के संपूर्ण जीवन पर रिसर्च करने के बाद Deep Trivedi द्वारा कुछ इस साइकोलॉजिकल अंदाज में सिलसिलेवार रूप से लिखी गई है कि जिसे पढ़ते पढ़ते आपका जीवन भी बदलता चला जाएगा।
मैं Krishna हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में एक साथ आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम साथ ही सभी प्रमुख ई कॉमर्स साइट्स पर भी उपलब्ध है।
Deep Trivedi की मनुष्य के जीवन और उसकी साइकोलॉजी पर एक गहरी पकड़ है। मनुष्य जीवन के विभिन्न पहलुओं पर सर्वाधिक चर्चा करने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम पर है। मनुष्य जीवन का ऐसा कोई पहलू नहीं जिस पर उन्होंने खुलकर चर्चा ना की हो।
जैसे कि path of life, personality, complex, guilt, love, expectation, partiality, acceptance, fear, hypocrisy, creativity, wealth, who is God, concentration, confusion, power of transformation, joy and success, mind and brain, day sleep, natural intelligence, change your future, ego, non violence, freedom. तथा DeepTalks Tao Te Ching के अंतर्गत Deep Trivedi द्वारा मशहूर चाइनीज फिलोसोफर लाओत्से के महान सूत्रों पर चर्चा। परिचय, समय, मन, सफलता, संकट, धर्म, राजनीति और DeepTalks Bhagavad Gita के अंतर्गत जीवन की किसी भी समस्या से निपटने के लिए Deep Trivedi द्वारा Bhagavad Gita के संपूर्ण 18 अध्याय पर चर्चा। आप ये तमाम डीवीडीज और सीडी सुनकर अपना और अपने परिवार का जीवन बदल सकते हैं। ये तमाम डीवीडीज और सीडीज आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं।
हर बच्चे में सफल और महान बनने की संभावना छिपी होती है। सवाल बच्चे द्वारा अपनी प्रतिभा को निखारने का तथा सही परवरिश पाने का ही होता है। Deep Trivedi द्वारा लिखित रोचक ग्राफिक बुक्स पढ़िए। The story of Thomas Edison, अनपढ़ एडिसन के महान वैज्ञानिक बनने की दास्तान। नॉटिनस टू ग्रेटनेस, स्टीव से स्टीव जॉब्स बनने की कहानी। Haughty to dainty, child psychology समझने हेतु शेर के बच्चे की कहानी। न सिर्फ बच्चों बल्कि हर माता-पिता व टीचर के लिए भी आवश्यक ग्राफिक बुक्स हिंदी तथा अंग्रेजी में आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध।